Mark Academy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है विद्यार्थियों। आज हम अपनी इस क्लास में और इस क्लास रिकॉर्डिंग में भी, क्योंकि एक ऑफलाइन क्लास भी है और रिकॉर्डिंग भी है, maths class eighth chapter fourteen factorisation, यानी जो हमने चैप्टर अभी नाइन किया है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस, उन्हीं के फैक्टराइजेशन करना सीखेंगे। यानी ये एक तरह से चैप्टर नाइन का पार्ट टू है। और ख़ास बात तो ये है कि आप डिस्क्रिप्शन में जाके Timeline का इस्तेमाल करके अलग अलग एक्सरसाइज के अलग अलग क्वेश्चंस को आप देख सकते हो। बट मैंने इसमें कॉन्सेप्ट अलग से नहीं दिया है। मेरी कोशिश है कि क्वेश्चन में ही कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्लियर किया जाए, अदरवाइज ये क्लास रिकॉर्डिंग काफ़ी बड़ी हो जाती और कॉन्सेप्ट आपको क्वेश्चन से ही समझ में आ जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को सीधे एक्सरसाइज से। इस एक्सरसाइज में मैंने कॉन्सेप्ट नहीं दिया हुआ है। कॉन्सेप्ट हम आपका एकदम हर क्वेश्चन में जो भी कॉन्सेप्ट अप्लाई होगा उसको क्रिस्टल क्लियर करके चलेंगे। तो फर्स्ट एक्सरसाइज चौदह पॉइंट वन का फर्स्ट क्वेश्चन है, find the common factor of the given term. यहाँ पे दो टर्म गिवन है, इनका कॉमन फैक्टर निकालना है। तो देखिए इसमें करना क्या होता है, आपको सिर्फ पहले इनको फैक्टराइज कर लीजिए। पहला टर्म है हमारे पास ट्वेल्व एक्स, पहला टर्म है ट्वेल्व एक्स, तो इसमें इसे हम फैक्टराइज अगर करें प्राइम फैक्टर तो कुछ इस तरह का होगा, two into two into three into x prime factor करके। एल सी एम वगैरह आपने पहले भी किया हुआ है ना, एक तरह से बारह का तो आपने प्राइम फैक्टर कर दिया और x तो x ही रहेगा, x को और ज़्यादा आप उसे खोल नहीं सकते हैं। और थर्टी सिक्स को आप अगर फैक्टराइज करेंगे, प्राइम फैक्टर करेंगे, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व और ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स। अब इसमें कॉमन फैक्टर, दोनों में जो कॉमन है वो लेना है। कॉमन फैक्टर सी एफ का मतलब कॉमन फैक्टर, एक तो टू कॉमन है, फिर एक टू और कॉमन है और एक थ्री कॉमन है। तो इनका जो कॉमन फैक्टर आ रहा है two into two into three twelve, twelve common factor है दोनों ही टर्म्स में। ठीक है भाई। नेक्स्ट, देखने से मालूम चल रहा है टू और वाई कॉमन फैक्टर है, दोनों में वाई कॉमन है और दोनों में टू कॉमन है। ठीक है, टू इंटू वाई लिख दिया इसको, ट्वेंटी टू एक्स वाई को लिख देना two into eleven into x into y. तो ये टू कॉमन है, ये वाई कॉमन है, तो जो कॉमन फैक्टर हुआ दोनों के लिए टू वाई हुआ। Now third में वैसे देखने से मालूम चल रहा है फोर्टीन कॉमन है दोनों में, और दोनों में पी कॉमन है और क्यू कॉमन है, मतलब दोनों में आए जो, जैसे फोर्टीन है, फोर्टीन पी क्यू है, तो two into seven into P into Q लिख दिया, और twenty eight P square Q square को आप लिखेंगे two into two into seven into P into P और Q into Q. Open करके जितना आप ओपन करके लिख सकते हैं लिख देंगे। उसके बाद कॉमन फैक्टर देख लीजिए, टू कॉमन है, सेवन कॉमन है, पी कॉमन है और क्यू कॉमन है, तो two into seven into P into Q, तो फोर्टीन पी क्यू, ये आ गया कॉमन फैक्टर। देखो इसमें वन आएगा सिर्फ कॉमन, क्योंकि देखो टू थ्री और फोर में कॉमन तो वन ही है, और x तीनों में है नहीं, इसमें x था, इसमें एक्स स्क्वायर था, इसमें है ही नहीं, तो कॉमन है ही नहीं x, तो x common factor में आना नहीं है। इसमें तीनों का कॉमन फैक्टर वन है, यानी जब कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं मिलेगा तो आपको वन लेना है, क्योंकि वन हर नंबर के साथ मल्टीप्लाई में लिखा जा सकता है। नहीं करके दिखा दो आप, आप इसके फैक्टर करोगे two into x, three x square के फैक्टर करोगे three into x into x, four के फैक्टर करोगे टू इंटू टू, तो यहाँ पे कुछ भी कॉमन ही नहीं है। जब कुछ भी कॉमन नहीं है तो कॉमन फैक्टर वन होता है, क्योंकि आप हर किसी के साथ वन तो मल्टीप्लाई में लिख ही सकते हो, तो वन बन जाएगा कॉमन फैक्टर। ठीक है, वन से वन को हमने चैप्टर वन में पढ़ा हुआ है ना, वन is multiplicative identity है ना, वन एक मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है। तो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी का मतलब यही होता है कि आप किसी भी टर्म के साथ वन को मल्टीप्लाई में आप एज्यूम कर सकते हो, मान सकते हो। और zero is additive identity, chapter one. देखो यहाँ पे भी गौर से अगर देखें तो सिक्स कॉमन है, है ना, देखो सिक्स दो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी सिक्स कॉमन आ रहा है। शुरू में मैंने आपको ओपन करके दिखाया, अब डायरेक्ट करके दिखा रहा हूँ, क्योंकि आप सब चैंपियन है ना, आप सब चैंपियन है ना, इसलिए थोड़ा सा बताओ फिर सब समझ जाते हैं बच्चों। सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स टू ट्वेल्व, यानी सिक्स आ गया कॉमन फैक्टर। और दोनों में देखो ए की पावर एक वन है, यहाँ पर वन है और यहाँ पे टू है, तो छोटी वाली पावर ही कॉमन आएगी, बड़ी वाली पावर नहीं आएगी, यानी ए आएगा कॉमन। बी यहाँ पर बी की पावर वन है या टू है और वन है, तो बी आएगा एक कॉमन, टू वाला नहीं आएगा कॉमन। और सी में सी है नहीं, तीनों में सी को नहीं ले सकते आप, सी को कॉमन नहीं ले सकते, सी तीनों में होना चाहिए था ना। ये जो ये हम एक टर्म कहेंगे, इसे दूसरा टर्म, ये तीसरा टर्म, तो इनमें सी है ही नहीं तीनों टर्म में, एक में है सी, दो बाकी दो में नहीं है, तो सी नहीं आएगा कॉमन फैक्टर में। तो डायरेक्ट भी कर सकते हो ना ऐसे, समझ में तो आ जाएगा ना गौर से देखोगे तो। जहां मुश्किल लगेगा वहां पे फैक्टराइज करके कर लेंगे। आप देखो फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर एट जा थर्टी फोर, यानी फोर आ सकता है कॉमन फैक्टर। पहला तो फोर आ जाएगा नंबर में अगर बात करें तो। और x का क्यूब है, x का स्क्वायर है और x है, तो x ही आएगा, छोटा वाला पावर वाला ही कॉमन आएगा, क्योंकि सब में तो x square है नहीं, सब में x cube है नहीं, लेकिन x सब में है। X square को भी हम x into x लिख सकते हैं और x cube को भी x into x into x, तो x common आ जाएगा। लेकिन इस x को तो x square में नहीं लिख सकते ना, इसलिए जो आ, जो आपका ये, इसे हम क्या कहते हैं, वेरिएबल। चैप्टर नाइन में हमने इसे वेरिएबल ही तो कहा है ना, एक्स वाई जेड वेरिएबल होते हैं। तो वेरिएबल में जो सबसे छोटी वाली डिग्री होगी ना, वो वाला वेरिएबल कॉमन आ जाएगा सब में, अगर है वो तो सब में हो, सबसे छोटी वाली हो डिग्री उसकी पावर, तो इसका कॉमन फैक्टर हो गया फोर एक्स। आप देखो टेन की टेबल में टेन वन जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, टेन थ्री थर्टी, यानी इनका S C F highest common factor number में टेन है, तो सी एफ का पहला टर्म टेन आएगा। पी इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें है, तो तीनों में नहीं है तो पी नहीं ले सकते आप। फिर क्यू इसमें है बट इसमें नहीं है, फिर पी इसमें है, इसमें है बट इसमें नहीं है, तो सिर्फ टेन ही आएगा कॉमन फैक्टर, ना पी ना क्यू ना आर, क्योंकि सब में होना चाहिए तब कॉमन आएगा। आपको अगर ऐसे नहीं समझ में आता है ना, तो आप फिर जैसे पहले स्टार्टिंग में बताया आपको, पहले दो तीन क्वेश्चन जो बताए हैं वैसे सीख लो, वैसे देख लो, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ऐसे डायरेक्ट डायरेक्ट समझ में आ रहा है? ऐसे डायरेक्ट में समझ में आ रहा है? नहीं डायरेक्ट कर रहे हैं तो अब देखो थ्री टेन और सिक्स, ये इनमें नंबर के हिसाब से थ्री टेन और सिक्स का एच सी एफ वन होता है, क्योंकि थ्री के टेबल में टेन नहीं आता, सिक्स के टेबल में भी टेन नहीं आता। तो जब थ्री टेन और सिक्स का आप एच सी एफ निकालोगे तो वन मिलेगा, कुछ कॉमन नहीं मिलेगा। साइड में देखो, ऐसे समझा देता हूँ। थ्री का फैक्टर तो थ्री रहेगा, टेन का फैक्टर टू इंटू फाइव हो जाएगा और सिक्स का फैक्टर टू इंटू थ्री रहेगा। तो कुछ भी कॉमन नहीं है तो वन होता है कॉमन, क्योंकि वन तो हमने अभी आपको समझाया था सबके साथ वन ले सकते हैं मल्टीप्लाई में। तो नंबर के हिसाब से वन कॉमन फैक्टर में आया, न्यूमेरिकल फैक्टर जो है। और एक्स स्क्वायर है, एक्स क्यूब है, एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा कॉमन। छोटी वाली डिग्री तीनों में होनी चाहिए, लेकिन वो डिग्री तीनों में जो सेम वेरिएबल होता है उसकी छोटी वाली डिग्री लेना है कॉमन। और ये y cube, y square, y square, तो वाई स्क्वायर आ जाएगा। जेड है नहीं तो जेड नहीं लेना कॉमन, जेड तीनों में नहीं है। तो ये आपका कॉमन फैक्टर हो गया x square y square. One लिखना जरूरी नहीं होता मल्टीप्लाई में। अब सेकंड क्वेश्चन आ गया, यहां पर थोड़ा सा ध्यान से करना है। सेवन वन जा सेवन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू। ये तो आप इसे शुरू में क्या है ना, मैं आपको समझा देता हूँ फिर से वही method. Seven into x, forty two को सेवन इंटू सिक्स, तो दोनों में सेवन कॉमन आ रहा है, तो सेवन बाहर ले लो फैक्टराइज करने के लिए जो कॉमन फैक्टर हो, और x minus six. तो यानी ये जो आपके पास में एक्सप्रेशन है इसके दो फैक्टर हो गए, एक सेवन हो गया और एक x x minus six हो गया। क्योंकि इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो वापस वही आ जाएगा एक्सप्रेशन। फैक्टर का मतलब यही होता है, फैक्टर का मतलब होता है कि जो भी आपने टर्म के फैक्टर किए हैं वापस मल्टीप्लाई करो तो वही आना चाहिए एक्सप्रेशन। तो दो फैक्टर हो गए, एक सेवन है और दूसरा x minus six है। सेवन और x minus six का अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस सेवन वन एक्स जा सेवन एक्स और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू। यहाँ पर कॉमन सिक्स है तो सिक्स कॉमन ले लो, तो p minus two Q, ये दो फैक्टर आ गए। सिक्स एक फैक्टर हो गया इसका और दूसरा फैक्टर है p minus two Q. मतलब ये इस तरह से आसानी से समझ में आ रहा है कि वो फिर सिक्स इंटू टू करके दिखाऊं फिर टू बचेगा, ऐसे भी समझ में आ रहा है।
यहाँ पे देखो सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, यानी सेवन कॉमन आ जाएगा और ए स्क्वायर ए में ए कॉमन आ जाएगा। तो यहाँ से जो बचेगा लेफ्ट से, प्लस के लेफ्ट में ए बचेगा और प्लस के राइट में सिर्फ टू बचेगा। अच्छा, कंफर्म करने के लिए आप मल्टीप्लाई कर लिया करो। सेवन ए का ए से करोगे seven a square, seven a का टू से करोगे तो सेवन टू जा फोर्टीन ए, वापिस वही आ जाता है। तो ये दो फैक्टर हो गए, एक सेवन ए फैक्टर हो गया और दूसरा फैक्टर ए प्लस टू है। अब इसमें आपका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फोर दिख रहा है मुझे नंबर के हिसाब से, फोर है क्योंकि फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो सोलह और बीस का एच सी एफ फोर्टीन होगा और फोर होगा। और जेड और जेड क्यूब में जेड कॉमन ले लेंगे, यानी फोर जेड कॉमन ले सकते हैं, माइनस में भी ले सकते हैं लेकिन प्लस में भी ले सकते हैं। देखो फोर जेड अगर आप कॉमन लोगे तो यहाँ से फोर बचेगा माइनस का, फिर प्लस, और यहाँ से बचेगा फाइव जेड स्क्वायर। ऐसे मल्टीप्लाई करके चेक कर लो ना आप, कंफ्यूज मत हो। फोर फोर जा सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन जेड आ रहा है, और फोर फाइव जो ट्वेंटी और जेड और जेड स्क्वायर जेड क्यूब, ठीक है ना। तो मल्टीप्लाई करके आप अपने फैक्टर को कंफर्म कर सकते हैं। मान लीजिए आप ट्वेल्व का फैक्टर करते हैं तो ट्वेल्व का फैक्टर आता है, कोई कहता है sir two into two into three होगा, तो आप यही तो यार मन में मल्टीप्लाई कर लो, टू टू जो फोर, फोर ट्वेल्व, हाँ ठीक है। ऐसे तो सोचते हो आप कि जो फैक्टर लिखा है वो ठीक क्यों है, क्योंकि मल्टीप्लाई करके ट्वेल्व आ रहा है। तो यहाँ भी अगर हम लिख रहे हैं कि ये फैक्टर है इसका, तो मल्टीप्लाई करके वो वापस आना चाहिए ना वो एक्सप्रेशन, इसलिए कह रहे हैं कि मल्टीप्लाई करके चेक कर लिया करो। तो आपने जो फैक्टराइज किया है वो भी चेक हो जाएगा, कहीं गलत तो कॉमन नहीं ले लिया, ब्रैकेट में कुछ गलत तो नहीं छोड़ दिया, साइन की कोई मिस्टेक तो नहीं हो गई। तो मन में मल्टीप्लाई करके चेक कर लिया करो कि एक्सप्रेशन वही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब नेक्स्ट देखो यहाँ पे ट्वेंटी एल स्क्वायर एम है और thirty A L M, A L M है, चेक कर लेना, मिसप्रिंट तो नहीं, ए है, थोड़ा अजीब सा लग रहा है, ए है ए, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ट्वेंटी और थर्टी का जो कॉमन फैक्टर है एच सी एफ है दस है, क्यों टेन टू जा ट्वेंटी और टेन थ्री जा थर्टी, तो टेन कॉमन आ जाएगा और एल और एम कॉमन आ जाएगा, क्योंकि एल स्क्वायर यहाँ भी है, एल यहाँ भी है, तो एल कॉमन आ जाएगा, एम यहाँ भी एम है तो एम कॉमन आ जाएगा, तो टेन एल एम, तो बचेगा क्या, L बचा रहा है यहां से two L sorry plus three A, three A बचा। अच्छा ऐसे नहीं आ रहा, मैं कोई बात नहीं, ऐसे एक मिनट में इसे बड़ा सा ओपन करके समझा देता हूँ। कुछ सवाल वैसे भी कर लेते हैं बच्चों के लिए। देखो आप इसे करो टू इंटू टेन, आप two into five into five भी कर सकते हो, वही कर लेते हैं। देखो ट्वेंटी के फैक्टर कर दो, two into two into five और एल का एल इंटू एल और इंटू एम प्लस थर्टी को कर दो two into three into five और A into L into M. अब दोनों में से कॉमन लेना है, प्लस के लेफ्ट में और प्लस के राइट में, दोनों से कॉमन लेना है। तो एक तो ये टू कॉमन आ रहा है यहाँ से, फिर एक और एक फाइव कॉमन आ रहा है दोनों तरफ से, एल दोनों तरफ से, एम दोनों तरफ से, ये कॉमन आ रहा है ना, इसी जो हम डायरेक्ट ले रहे थे। तो two into five into L into M ये कॉमन ले लिया। अब यहां से क्या बचा, टू एल टू एल बचा और यहां से थ्री ए बचा, थ्री ए बचा। अब ये हो जाएगा two five ten L M two L plus three A. अब देखो आप मल्टीप्लाई करके चेक कर लो, टेन टू जा twenty, L into L L square और एम आ जाएगा, और ten three thirty A L M आ जाएगा। तो ये फैक्टराइज हो गया। तो आप इतना बड़ा भी कर सकते हो एज you wish, but आप अगर कर सकते हो डायरेक्ट कॉमन लेके ध्यान से तो वो डायरेक्ट वाला ज्यादा सही रहेगा। नेक्स्ट, अब देखो फाइव कॉमन है, आप ऐसे सोचो ना कि फाइव वन जा फाइव होता है और फाइव थ्री फिफ्टीन होता है, या ये सोचो कि फाइव और फिफ्टीन का एच सी एफ जो है फाइव है, तो फाइव कॉमन ले लो। ये एक्स स्क्वायर है और ये एक्स है, एक्स कॉमन ले लो, एक्स स्क्वायर और एक्स में छोटा वाला ही लेना है कॉमन, एक्स कॉमन ले लो, ये वाई है और ये वाई स्क्वायर, वाई कॉमन ले लो, यानी फाइव एक्स वाई कॉमन ले लो इन दोनों से, इन दोनों से फाइव एक्स वाई बाहर ले लो। तो अब ये लेफ्ट में जो बचा सिर्फ एक एक्स बचेगा और माइनस का साइन फाइव थ्री या फिफ्टीन होता है तो थ्री बचेगा और एक वाई बचेगा, क्योंकि एक वाई बाहर ले चुके हैं ना, तो मल्टीप्लाई में पावर प्लस हो जाती है ना, चैप्टर नाइन में सीख कर आए हो, चैप्टर ट्वेल्व में भी सीखा हुआ है। तो ये दो फैक्टर हो गए इसके, five x y into x minus three y. Multiply करके चेक कर लो, फाइव तो फाइव आ जाएगा, एक्स और एक्स का मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स स्क्वायर और वाई साथ में रहेगा। फिर फाइव का थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन हो जाएगा, एक्स एक्स रहेगा, वाई का वाई से मल्टीप्लाई वाई स्क्वायर बना देगा। तो वापस वही एक्सप्रेशन आ रहा है। देखिए थर्ड में देखो बच्चों, यहाँ पे तीन टर्म है, एक दो तीन, अब तीनों से कॉमन ढूंढना है। तो देखो A square B square C square में तो कॉमन आना नहीं है, नंबर में कॉमन आना है। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो। फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव से बड़ा कोई कॉमन नहीं है। टेन नहीं मिल सकता कॉमन, क्योंकि टेन के टेबल फिफ्टीन नहीं आता। ऐसा नंबर मिले जो तीनों के टेबल में है ना, इसे कहते हैं highest common factor, H C F. तो पांच है, पांच कॉमन ले लो, two A square minus three B square plus four C square, ये हो गया फैक्टर, इससे ज्यादा फैक्टर नहीं हो सकता। नेक्स्ट, यहाँ पे फोर कॉमन दिख रहा है और ए ए ए, हाँ ए कॉमन है, फोर ए कॉमन ले लो तो यहाँ माइनस में ए बचेगा, प्लस बी बचेगा और माइनस सी बचेगा। तो ये दो फैक्टर हो गए बच्चों। मल्टीप्लाई करके चेक करोगे तो ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। देखो इसमें X Y Z X Y Z X Y Z X Y Z common मिलेगा, तीनों में एक्स वाई जेड आ रहा है। पहले वाले में एक्स स्क्वायर है, दूसरे वाले में वाई स्क्वायर है, तीसरे में जेड स्क्वायर है, तो वो एक एक बच जाएंगे। एक एक बाहर ले लोगे तो एक पहले वाले से एक्स बच जाएगा, दूसरे वाले से वाई बच जाएगा और तीसरे वाले से जेड बच जाएगा एक ब्रैकेट के अंदर। तो एक्स वाई जेड कॉमन लेने पर x plus y plus z ये है। मल्टीप्लाई कैसे करोगे देखो, एक्स को एक्स से करोगे x square, x square y z आ गया पहला, फिर इसको इससे करोगे तो वाई का स्क्वायर हो जाएगा और एक्स जेड, फिर एक्स वाई जेड का जेड से करोगे तो एक्स वाई जेड स्क्वायर हो जाएगा। मल्टीप्लाई करके आप अपने फैक्टराइजेशन को चेक कर सकते हैं कि पहले वाले जैसा ही आ जाना चाहिए मल्टीप्लाई करके। अब अगले वाले में बच्चों देखो यहां पर ना ध्यान से देखना है, ए बी सी तो कॉमन आना नहीं है, एक्स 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 कॉमन आ जाएगा, वाई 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 कॉमन है, जेड भी नहीं आएगा, तो एक्स वाई कॉमन लो। अब जो बचेगा वो ब्रैकेट में लिखना है, ए और एक्स बचा, यहाँ बी और वाई बचेगा क्योंकि एक वाई चला गया है, वाई स्क्वायर था ना तो एक वाई बच जाएगा, बी वाई और सी जेड, सी जेड बचा। ये हुआ आपका फैक्टराइजेशन।
है, बिल्कुल आसानी है। अब देखो यहाँ पे जब लगातार एक साथ जब फैक्टर ना मिले, देखो मैं ये बच्चों यहाँ थर्ड क्वेश्चन आ गया है, थोड़ा सा अलग हो गया ये, फर्स्ट सेकंड से थोड़ा अलग हो गया है। यहाँ पर पेयर में बनाते कॉमन लेते हैं, ऐसे दो दो का पेयर बना लो, और कुछ अरेंजमेंट करना पड़े तो अरेंजमेंट भी कर लो, रीअरेंजमेंट भी करना पड़ता है। बाय the way common नहीं मिलता है तो रीअरेंजमेंट करना पड़ता है। जैसे देखो इन दोनों में कॉमन एक्स एक्स है, एक्स कॉमन लेने पर यहां से एक्स बचा, यहां से वाई बचा ब्रैकेट में। फिर इन दोनों में आठ कॉमन है, एट ले लिया कॉमन, तो यहां से एक्स बचा और प्लस वाई बचा। तो ये जब कॉमन आप इस तरह से लोगे तो ये ब्रैकेट सेम आ जाएगा। अगर ये ब्रैकेट सेम आ रहा है तो इसका मतलब आप सही चल रहे हैं, आपका कॉमन सही ले रहे हैं आप। फिर ये ब्रैकेट ही पूरा कॉमन ले लोगे, ये पूरा ब्रैकेट बाहर ले लो कॉमन में, तो इधर से देखो अभी एक ही प्लस है, ब्रैकेट के अंदर का प्लस मत देखो, ये प्लस का लेफ्ट है, ये प्लस का राइट है। तो x plus Y common लिया तो प्लस के लेफ्ट में बचा x और प्लस के राइट में बचा एट, ये बन गए इसके दो फैक्टर। कई बार कॉमन लेने के लिए पहले वाले स्टेप में रीअरेंजमेंट आगे पीछे करना पड़ता है, जब सवाल आएगा तो कर लेंगे, यहाँ तो आराम से हो रहा है। सॉरी, देखो पहले वाले स्टेप में इन दोनों में x common था, x common ले लिया तो यहाँ से x बचा, यहाँ से y बचा। फिर इन दोनों में एट कॉमन था, प्लस एट कॉमन ले लिया, फिर यहाँ से x बचा और यहाँ से y बचा। अब जब ये x plus Y दिख रहा है तो ये भी तो सेम है, बीच में प्लस आ रहा है, यानी यहाँ पे ये दो टर्म बन रहे हैं, एक टर्म ये और दूसरा टर्म ये बन गया। अब ब्रैकेट को पूरा एक टर्म मानो तो ये x plus Y common ले लो। अब फिर से जब x plus Y यहां से भी यहां से उठा के बाहर लिख दोगे तो यहां से x बचा होगा और यहां से आठ बचा होगा, क्योंकि ये दोनों x तो उठा के बाहर लिख दिए, और ना समझ आया तो फिर मल्टीप्लाई करके देख लो ना आप, x plus Y का x में मल्टीप्लाई करोगे फिर यही आ जाएगा, x plus Y का एट में मल्टीप्लाई करोगे फिर एट प्लस एक्स वाई आ जाएगा, और आगे मल्टीप्लाई करोगे तो फिर से वही आ जाएगा सवाल। कोई बात नहीं, अगर इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रही है तो और भी सवाल ऐसे आने वाले हैं, क्लियर हो जाएगा। देखो फिर से ऐसा ही सवाल है, कॉमन लेते हैं। यहां पर हमें कॉमन जो है नंबर में देखें इन दोनों में तो थ्री दिख रहा है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और थ्री टू जा सिक्स, थ्री कॉमन है और एक्स कॉमन है इन दोनों में, मतलब पहले इन दोनों में और इन दोनों में अलग अलग करना है कॉमन।
तो थ्री कॉमन लो और x common लो, तो यहाँ थ्री फाइव जो फिफ्टीन यानी फाइव बचा और y, three to जा सिक्स होता है इसलिए माइनस का टू बचा। आप ही कहोगे टू कहाँ से आ गया, तो मैं खुद ही टेबल पढ़ के सुना रहा हूँ आपको कि थ्री फाइव जब फिफ्टीन होता है, थ्री टू जब सिक्स होता है, तभी तो थ्री कॉमन लिया। आप ऐसा नंबर ढूंढो जो दोनों का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो, दोनों का एच सी एफ हो। फिफ्टीन और सिक्स का एच सी एफ थ्री है, तो थ्री कॉमन लिया, साथ में एक्स कॉमन दिख रहा है, एक्स कॉमन ले लो, जो बचा वो ब्रैकेट में लिखो। अब इन दोनों में फाइव और टू का एच सी एफ तो वन होता है भाई, ऐसा कोई नंबर नहीं है जो फाइव और टू दोनों को डिवाइड कर सके वन के अलावा। तो जब कुछ कॉमन नहीं होता तो वन कॉमन होता है, तो प्लस वन यहाँ पे, ये ये जो साइन होता है ना वही साइन लेना है यहाँ पे, प्लस वन। अब बचेगा पूरा यही bracket five y minus two. लेकिन जब ये ब्रैकेट देखो फिर इसको देखो और सेम हो तो आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाएगी, सही चल रहे हैं क्योंकि ब्रैकेट सेम है। अगर दोनों ब्रैकेट सेम आ जाए तो समझ लो आपके चेहरे पे मुस्कान आ जानी चाहिए, चाहे क्लास में मुस्कान हो ना हो, ध्यान से समझ रही हो मुस्कान या ना समझ रही हो, लेकिन आपके चेहरे पे मुस्कान आनी चाहिए जब ये ब्रैकेट दोनों सेम लगे दिखे आपको, क्योंकि तब आप सही चल रहे हैं, आपका कॉमन फैक्टर सही चल रहा है। अब इस पूरे जो जिसकी वजह से आपके चेहरे पे मुस्कान आई है उसको बाहर ले लो क्योंकि वो कॉमन है। Five y minus two common ले लो, तो ये प्लस के लेफ्ट में से थ्री एक्स बचा है, एक नया ब्रैकेट बनेगा, ये थ्री एक्स प्लस लगाओ और वन, ये दो फैक्टर हो गए, दो फैक्टर हो गए। बोलो अब पूरी तरह से मुस्कान आई कि अभी थोड़ा अधूरी है? अच्छा कोई बात नहीं, अगले क्वेश्चन में कंप्लीट मुस्कान आ जाएगी। दो तीन क्वेश्चन एक जैसे करते हैं तब पक्का होगा, होता है, एक ही बार में नहीं, पहले क्वेश्चन में सारा सीख लेंगे। पॉजिटिव बने रहो, उम्मीद बनाए रखो, आएगा जरूर, कोशिश करेंगे तो आएगा जरूर। हर सवाल पहले ही अटेम्प्ट में समझ में आ जाए जरूरी तो नहीं, पर उम्मीद मत छोड़ो यार पहला वाला नहीं आया, अरे यार कोई बात नहीं, ये तो क्लास रिकॉर्डिंग है, दोबारा उसी टाइमलाइन को चेक कर लो या अगला सवाल देख लो, घूम के आओ, कोई सवाल तो समझ में आएगा। इंसान के बच्चे हो, भगवान ने आपको दिमाग भी दिया है और दिमाग का उपयोग करोगे। देखो बेटा, इन दोनों में x common दिख रहा है, x common ले लो और ब्रैकेट के अंदर बचेगा a plus B.
और इन दोनों में y common दिख रहा है, लेकिन माइनस का y लेना, मैंने पहले भी बताया था यहाँ पे जो साइन हो वो लेना कॉमन, माइनस y। और पहले भी हमने जिक्र किया हुआ है, y अगर ब्रैकेट के बाहर आ जाए तो ब्रैकेट के अंदर जो भी टर्म लिखोगे उनके साइन बदल देना, अब माइनस के प्लस कर देना, प्लस बोलो तो माइनस कर देना। तो ये y जब कॉमन लिया तो a बचा और ये b minus का नहीं प्लस का बचेगा। बोलो चेहरे पे स्माइल आई, ब्रैकेट सेम आए, तो ये माइनस की वजह से। अच्छा ये कंफर्म कर सकते हो आप मल्टीप्लाई करके, माइनस वाई का ए से करोगे तो माइनस ए वाई हो जाएगा, माइनस वाई का बी से करोगे तो माइनस बी वाई हो जाएगा। तो जब आपको डाउट, जब संदेह उत्पन्न होने लगे कि हम सही चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं, तो मल्टीप्लाई करके देख लो। और वैसे भी जब ब्रैकेट सेम आ जाते हैं तो काफी चांस होता है कि आप सही कर रहे हैं। आप जबरदस्ती सेम ना लाए हो। कई बार बच्चों को मैंने बता दिया ना कि इस ब्रैकेट सेम आते हैं, उन्हें कोई लेना देना नहीं है। ब्रैकेट दो सेम आ गए सर लो चेक करो आंसर सही है। ब्रैकेट सेम लाने नहीं है, सेम आने चाहिए कॉमन लेने के बाद अपने आप। फिर ये बाहर ले लो, अब ये ब्रैकेट सेम आ गया है तो कॉमन ले लो, ए प्लस बी। अब देखो माइनस के लेफ्ट से x बचा है, यानी इस a plus B के साथ x था उसको लिख दो, और इसके y के साथ था ये a plus B के साथ माइनस वाई था, माइनस वाई लिख दो। आ गया, दो फैक्टर आ गए। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में करते हैं फिर से वही। और देखो यहाँ पे अगर आपको रीअरेंजमेंट मैंने कहा था करना पड़े तो कर लेना, कॉमन पहले कॉमन लेने का प्रयास करो, कॉमन ठीक से नहीं बन रहा, ब्रैकेट सेम नहीं आ रहे, चेहरे पे स्माइल नहीं आ रही है, तो रीअरेंजमेंट कर लो। इधर उधर लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता, साइन मत बदलना बस लिखते समय, जो जैसा है वैसे रहना चाहिए। अगर मैं यहाँ देखो फिफ्टीन कॉमन है है ना, लेकिन जो ब्रैकेट बचेगा पी क्यू प्लस वन, और यहाँ जो कॉमन है वो फिफ्टीन नहीं है और ब्रैकेट में P P Q plus one आना भी नहीं है, गड़बड़ हो जाएगा। हाँ वही मैं बोल रहा हूँ, पहले बताने तो दो, बताने दो कि अगर हमने अभी इसमें रीअरेंजमेंट नहीं किया तो गड़बड़ हो जाएगा। एक बार बिना रीअरेंजमेंट के दिखा तो दूं बच्चों को। देखो बेटा, अगर मैं यहाँ पे पहले वाले सवाल उत्तर फिफ्टीन कॉमन ले लूँ तो पी क्यू प्लस वन ये ब्रैकेट आ गया, और यहाँ से कॉमन कुछ नहीं आ रहा तो वन तो ले ही सकते हो कॉमन, तो nine Q plus twenty five. अभी दोनों ब्रैकेट सेम तो आ नहीं रहे, तो हम ऐसे नहीं करेंगे, इसमें थोड़ा रीअरेंजमेंट करना पड़ेगा, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा कि रीअरेंजमेंट भी कैसे करें कि ब्रैकेट सेम आए। तो देखो फिफ्टीन पी क्यू के साथ हम ट्वेंटी फाइव अगर लिख दें और फिफ्टीन के साथ नाइन क्यू लिख दें, या एक काम करें नाइन क्यू को आगे लिख दें, नाइन क्यू प्लस फिफ्टीन, कुछ अगर ऐसे कर दें। मैं क्यू क्यू देख रहा था कि जैसे मैं यहाँ से पी कॉमन ले लूँगा और फाइव कॉमन ले लूँगा तो थ्री पी नहीं थ्री क्यू प्लस फाइव बचेगा, और यहाँ से भी थ्री कॉमन ले लूँगा तो थ्री क्यू प्लस फाइव बचेगा। मैंने क्या प्रयास किया था, मैंने कहा देखो हमारे पहले वाले टर्म में पी क्यू है, इसमें पी है, यानी पी बाहर आ जाएगा, पहले वाले से क्यू बच जाएगा। इसमें से आ, कुछ भी कॉमन लेंगे तो पहले वाले में क्यू बच ही जाएगा। तो एक रीअरेंजमेंट करके कॉमन लेने का प्रयास किया है, मतलब पी पी वाले को एक साथ कर दिया। अब कॉमन लेते हैं तो फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव का एच सी एफ यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइव होता है, तो फाइव लो और पी दोनों में है तो पी कॉमन ले लो। अब फाइव थ्री जा फिफ्टीन होता है तो थ्री क्यू बचा यहां से, और फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव होता है तो फाइव बचा, ऐसे एक ब्रैकेट बन गया। अब इन दोनों में नाइन और फिफ्टीन में नाइन और फिफ्टीन का एच सी एफ तीन होता है, थ्री थ्री या नाइन और थ्री फाइव या फिफ्टीन, तो थ्री से ज्यादा कॉमन कुछ ले नहीं सकते, थ्री कॉमन लो तो थ्री थ्री नाइन यानी थ्री क्यू प्लस फाइव बचा। अब आप स्माइल तो आएगी होगी चेहरे पर, मुस्कान आई, तो three q plus five common ले लो, ब्रैकेट सेम आ गया तो three q plus five common ले लो, और ये जो बचा फाइव पी प्लस थ्री, यहां से इस ब्रैकेट के साथ फाइव पी था वो बच गया, इस ब्रैकेट के साथ थ्री था प्लस का वो बच गया। तो अब ये दोनों चीजें मल्टीप्लाई में आ गई, यानी दो फैक्टर हो गए। फैक्टर का मतलब होता है कि जो आपने जब जो आपके पास एक्सप्रेशन था उसको आपने दो फैक्टर में लिख दिया, यानी उन फैक्टर का मल्टीप्लाई करोगे दोबारा से एक्सप्रेशन आ जाएगा। मल्टीप्लाई तो हमने चैप्टर नाइन में सीखा ही है, ब्रैकेट की मल्टीप्लाई सीखा है नहीं सीखा है? फिर दोबारा से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस ही आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें देखो बच्चों फिफ्थ क्वेश्चन में आप यहाँ से z minus seven में से हमें वन से ज्यादा कुछ फैक्टर नहीं दिख रहा, करके देख लेते हैं, अरेंजमेंट बाद में कर लेंगे अगर नहीं आएगा सेम ब्रैकेट तो। वन कॉमन लेके z minus seven, जब कुछ भी फैक्टर ना हो तो वन कॉमन मिल जाता है, ले सकते हैं। और ये सेवन एक्स वाई है और ये एक्स वाई है, तो देखो यहाँ एक्स वाई तो कॉमन आ जाएगा, हमने अगर एक्स वाई कॉमन लिया तो एक्स वाई कॉमन आ जाएगा, और यहाँ से सेवन बचेगा और यहाँ से माइनस जेड बचेगा, तो थोड़ा सा फर्क हो गया, ये जेड माइनस सेवन है, ये सेवन माइनस जेड है, थोड़ा ही फर्क हुआ ना। तो उसका एक रास्ता है हमारे पास, इसको आगे लिख दो, इसको पीछे लिख दो।
सेम ब्रैकेट हो जाएगा। या एक तरीका है कि यहीं से माइनस वन कॉमन ले लो। जब आप किसी ब्रैकेट से माइनस वन कॉमन लेते हैं तो ब्रैकेट के जो अंदर वाले टर्म होते हैं उनके साइन बदल जाते हैं। सेवन माइनस का हो जाएगा, जेड प्लस का हो जाएगा अगर माइनस कॉमन लेते हो तो ब्रैकेट के बाहर। लेकिन अभी मत लो, कोई बात नहीं, रीअरेंजमेंट भी सीख लो, मैं दोनों तरह सिखा देता हूँ। चलो, तो यहाँ हमें दिख रहा है कि सेवन माइनस जेड है और ये दिख रहा है जेड माइनस सेवन है, सेम नहीं है। तो ब्रैकेट से हम बाहर, ये तो एज it is लिख दो, जैसा लिखा है वैसे लिख दो। यहाँ से माइनस वन कॉमन ले लो, मतलब अलग से ले रहे हैं minus one common, minus x y. तो अब ये जेड प्लस का हो जाएगा, इसे आगे लिख दो, और सेवन माइनस का हो जाएगा, इसे पीछे लिख दो, ऐसे। ये नहीं समझ आ रहा तो मैं दूसरा भी सिखा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी ब्रैकेट सेम आ गई, नहीं फिर से कॉमन लो, जेड माइनस सेवन और बचेगा जेड माइनस सेवन के साथ वन बचा था, वन, इधर जेड माइनस सेवन के साथ माइनस एक्स वाई है तो माइनस एक्स वाई, ये दूसरा ब्रैकेट बन गया, ये फैक्टर हो गए। माइनस कॉमन वन लेना आना चाहिए, मैं इसको थोड़ा डिटेल में समझाता हूँ। यहाँ पर मान लो हमारे पास ए माइनस बी है एक ब्रैकेट में, और मैं इसे चाहता हूं कि बी माइनस ए हो जाए, क्योंकि मुझे जरूरत है कॉमन इस तरह से बनाने की। तो आपको क्या करना है, माइनस वन बाहर लेना है, तो ये बी माइनस ए हो गया। आप कहोगे सर कैसे, मल्टीप्लाई करके देखो बेटा, माइनस वन से बी में करोगे माइनस बी हो जाएगा, माइनस वन से माइनस ए में करोगे प्लस ए हो जाएगा। तो माइनस ए प्लस मतलब माइनस बी प्लस ए, यानी इसे आप ऐसे लिख सकते हो, है तो वही है, ए माइनस बी है ये ये चीज। हाँ बोलो, हाँ हाँ वही वाली बात है, ठीक है भाई। X minus x minus y को अगर, तो फिर हमें दूसरा तरीका सिखाने की जरूरत भी नहीं है, अगर ये बात आपको समझ में आ जाती है तो। अब एक और करते हैं, इसमें रीअरेंज करके, z minus seven minus x y z plus seven x y, बस आगे पीछे कर दिया। आप दोबारा से कॉमन लेते हैं, ये एक बार देख लेना, एक बार एक और बार एक्सप्लेन कर देता हूँ इसे। अगर मान लो कहीं लिखा हो x minus Y और आपको चाहिए y minus x, तो माइनस वन बाहर कॉमन ले लो और इसे y minus x लिख सकते हो। यही किया था मैंने यहाँ पर, मुझे सेवन माइनस जेड नहीं चाहिए था, जेड माइनस सेवन चाहिए था, क्योंकि अच्छा मैं ये काम यहाँ भी कर सकता था, यहाँ माइनस वन कर देता ये सेवन माइनस जेड होता है, इसको नहीं बदलना पड़ता, मर्जी है वो आपकी, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब इसमें कुछ कॉमन अरेंजमेंट कर दिया, एक्स वाई जेड को आगे कर दिया, सेवन एक्स वाई को पीछे लिख दिया है, तो यहाँ पे वन कॉमन लो तो जेड माइनस सेवन और यहाँ पे एक्स वाई कॉमन है माइनस का, तो यहाँ से जेड बचा और यहाँ से माइनस का सेवन बचेगा, क्योंकि ब्रैकेट के बाहर आपने माइनस लिया है तो ये माइनस साइन कॉमन लिया है तो ये प्लस वाला माइनस हो जाएगा, आ गया सेम ब्रैकेट।
तो ये z minus seven से ब्रैकेट कॉमन ले लिया और दूसरा one minus x y same आएगा। तो जैसे मर्जी वैसे कर लो, लेकिन ये वाला कॉन्सेप्ट बहुत जरूरी था बताना आपको कभी, क्योंकि अगर कहीं आगे भी जरूरत पड़ेगी तो ये रीअरेंजमेंट के चक्कर में पड़ना ही क्या है, जब छोटे से काम से बात बन रही है, माइनस वन कॉमन लेने से बात बन रही है, ब्रैकेट चेंज हो जा रहा है अपने आप ही, ए माइनस बी का बी माइनस ए हो जाएगा अगर बाहर माइनस वन कॉमन ले लो तो। हो गया एक्सरसाइज कंप्लीट। बच्चों अब हमारे पास एक्सरसाइज फोर्टीन पॉइंट टू है और इसमें फर्स्ट क्वेश्चन फैक्टराइज करना है। फैक्टराइज करने में देखो एक तो होता है मिडिल टर्म स्प्लिटिंग, एक तो हमने पीछे वहां पे किया था कॉमन लेके फैक्टराइज किया था पहले एक्सरसाइज में। दूसरा मेथड है कि आइडेंटिटी का इस्तेमाल करके, तीसरा मेथड है मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करके। तो तीनों मेथड हम सीख लेंगे इस चैप्टर में। ये जो सेकंड मेथड है यानी आइडेंटिटी आपको लगानी है इसमें, ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो चैप्टर नाइन में आपने पढ़ा है। हाँ मैंने आपको बताया नहीं था चैप्टर नाइन का पार्ट टू है ये। तो ए प्लस बी का whole square a square plus two a b plus b square ये होता है। तो ये जो क्वेश्चन है ना वो समझो इस फॉर्म में है, मतलब इस फॉर्म में उसे प्रॉपर लिख के दिखाना है, फिर उसको ऐसे लिख देना और फिर दो बार लिख देना उसको, क्योंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर मतलब ए प्लस बी और ए प्लस बी, तो फैक्टर का मतलब दो चीज मल्टीप्लाई में हो, जितने भी टर्म हो मल्टीप्लाई में हो उसी को फैक्टर कहते हैं। तो ये इसीलिए हमने आ, कुछ बच्चों ने कहा कि सर नाइन के बाद इलेवन करा दो, हमने कहा नहीं नाइन के बाद फोर्टीन जर कराना सही रहेगा, क्योंकि नाइन का पार्ट टू है फोर्टीन। तो अब देखो ये जो क्वेश्चन है ए स्क्वायर हो रहा है, ये रहा ए स्क्वायर हो जाएगा, टू ए और बी स्क्वायर क्या बनेगा फोर, फोर का स्क्वायर। तो देखो a square plus b square, ठीक है, फिर टू ए की वैल्यू ए ही रहेगी और बी की वैल्यू फोर है, है ना, बी की वैल्यू फोर है। आप मल्टीप्लाई करके चेक कर लो, ए स्क्वायर ए स्क्वायर हो गया, टू फोर एट ए हो गया और प्लस बी स्क्वायर सिक्सटीन हो गया। तो ये जो पूरा एक्सप्रेशन है इसको हम ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ना। तो अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर, भाई ए यहाँ पे ए है और बी यहाँ पे चार है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर मतलब ए प्लस फोर दो बार लिख दो और ए प्लस फोर ऐसे। तो आइडेंटिटी के रूप में पहले हम सवाल को चेंज करेंगे, फिर उस आइडेंटिटी का जो लेफ्ट हैंड साइड है ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिख दिया, फिर इसको दो बार लिख दिया।
अभी एक दो क्वेश्चन और ऐसे होंगे तो आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो माइनस वाली आइडेंटिटी लग रही है, ये हो जाएगा a square minus two a b plus b square, और ये होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए तो पी है तो पी का स्क्वायर ठीक है, बी यहाँ पे पाँच है, पाँच का स्क्वायर भी ठीक है, पच्चीस हो जाएगा। Minus two a b, two a b minus two a b हो गया। तो आपने क्या करना है, मैंने इस पूरे एक्सप्रेशन को एक आइडेंटिटी के रूप में लिखने का प्रयास किया है, क्योंकि देखो p का स्क्वायर वापस p square हो जाएगा, टू फाइव जा टेन पी माइनस में टेन पी फिर से आ जाएगा, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। मतलब आप इस एक्सप्रेशन को आप ऐसे लिख सकते हो। तो ये एक आइडेंटिटी का फॉर्म हो गया, a square minus two a b plus b square is equal to हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो a minus b whole square, फिर इसको दो बार लिख दो तो इसके दो फैक्टर हो गए, p minus five और p minus five, ये ऐसे पहले वाले। हाँ बेटा, हाँ टू फाइव जो टेन, टेन पी आ जाएगा ना, मतलब टेन पी को हम ऐसे लिख सकते हैं, लिखना है फॉर्मूले के रूप में लिखना है, फिर उस फॉर्मूले का लेफ्ट हैंड साइड जो है वो बन जाएगा और उसको दो बार लिख देंगे। मतलब ये अभी हम यहाँ फॉर्म आइडेंटिटी इस्तेमाल करें, बाद में मिडिल टर्म स्प्लिटिंग भी करेंगे, और जो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग आप सीख जाओगे वो जिंदगी भर मैथ के साथ रहेगा। Middle term splitting quadratic equation में आता है, क्लास नाइन्थ में भी है, फिर क्लास टेंथ में भी है, और ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ में भी है, चैप्टर टू में है। क्लास आपका जो मैथ का चैप्टर नाइन और मैथ का चैप्टर फोर्टीन, क्लास नाइन्थ में चैप्टर टू है, दोनों को मिला के पॉलिनोमियल्स। देखो यहाँ पे बस क्वेश्चन को देखकर आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि यार ए स्क्वायर क्या हो सकता है, बी स्क्वायर क्या हो सकता है। यानी हम पच्चीस को हम ले सकते हैं पांच एम, यानी ए स्क्वायर हो गया। नौ को लिख सकते हैं तीन का स्क्वायर, यानी ये बी स्क्वायर हो गया। अब बीच में मत देखो क्या लिखना है, बस आप एक काम करो टू ए बी लिख दो, ये लिख दो, फिर चेक करोगे जो हमने जो कुछ भी लिखा है और चेंज किया है वो ऊपर जैसा है वैसा आ जाएगा दोबारा से। पांच का स्क्वायर पच्चीस आ जाएगा ना, और एम स्क्वायर, टू फाइव जो टेन, थ्री जो थर्टी एम आ जाएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन आ जाएगा।
है ना। तो हमने क्या किया है, पूरे एक्सप्रेशन को एक आइडेंटिटी के रूप में लिखने का एक प्रयास किया है। तो इस आइडेंटिटी का मतलब है कि ये a square plus two a b plus b square होता है ए प्लस बी का whole square, a plus b का होल स्क्वायर। तो दो बार लिख दो इसको फिर, फाइव एम प्लस थ्री और फाइव एम प्लस थ्री। देखो फैक्टराइज का मतलब ही है कि फैक्टर करना, और जब आप किसी भी टर्म के फैक्टर करते हैं, किसी एक्सप्रेशन के फैक्टर करते हैं, तो मल्टीप्लाई में चीजें आती हैं। कल भी मैंने एग्जांपल दिया था, ट्वेल्व का फैक्टर क्या है, two into two into three. तो जब हम नंबर का फैक्टर कर रहे हैं तो उसमें भी नंबर मल्टीप्लाई में लिख रहे हैं। तो यहाँ किसी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन का फैक्टर कर रहे हैं तो यहाँ भी जो टर्म आ रहे हैं मल्टीप्लाई में आ रहे हैं। आप चाहो तो फिर से ब्रैकेट के मल्टीप्लाई करोगे, वापस यही आ जाएगा सॉल्व करके। तो इसका इसी का यही तो मतलब होता है फैक्टराइजेशन का, फैक्टर करना। फैक्टराइजेशन मतलब फैक्टर करना, और वो फैक्टर्स को दोबारा मल्टीप्लाई करोगे वापस एक्सप्रेशन आ जाना चाहिए। इसे हम एक्सप्रेशन नहीं कहते, क्लास नाइन बताया नहीं था हम। एक्सप्रेशन जो है वेरिएबल और कांस्टेंट से बनता है। यहाँ वेरिएबल m है, कांस्टेंट है ट्वेंटी फाइव, थर्टी और नाइन। अब देखो क्वेश्चन को देखकर हमें पता होना चाहिए यार ये फोर्टी नाइन तो सेवन का स्क्वायर होता है, थर्टी सिक्स सिक्स का स्क्वायर होता है, यानी यहाँ पे जो a है वो सेवन वाई हो सकता है और b जो है वो सिक्स जेड हो सकता है। तो फॉर्मूला जो बनेगा ये तो बन जाएगा ए स्क्वायर, इसको हम बना देंगे टू ए बी और ये बन जाएगा बी स्क्वायर, और इनको समेट कर लिख देंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो अब ये सेवन वाई का होल स्क्वायर देखो जरा, और ये सिक्स जेड का होल स्क्वायर, क्योंकि इसका स्क्वायर करेंगे फोर्टी नाइन वाई स्क्वायर आ जाएगा, सिक्स जेड का स्क्वायर करेंगे थर्टी सिक्स जेड स्क्वायर आ जाएगा। Two a b, two a b, इसका स्क्वायर ये फोर्टी नाइन आ जाएगा, two into seven into six यानी टू सेवन फोर्टीन, फोर्टीन सिक्स eighty four, eighty four y z ये आ जाएगा। हमने एटी फोर के बारे में सोचना नहीं होता कि यार एटी फोर कैसे आएगा, वो तो अपने आप आएगा। हम तो सिर्फ ए स्क्वायर और बी स्क्वायर ढूंढते हैं, ए स्क्वायर क्या बनेगा, बी स्क्वायर क्या बनेगा, बीच में टू ए बी अपने आप लिख दो, बाद में मल्टीप्लाई करके चेक कर लो कि जो ए स्क्वायर बी स्क्वायर हमारे आए हैं वो हर लिहाज से सही है कि नहीं, हर तरह से सही होने चाहिए वो।
तो ये हो जाएगा a plus b whole square, और फिर इसको दो बार लिख दो, seven y plus six z, seven y plus six z. बोलो ठीक है कि नहीं? आ रहा है ना? अब तो तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन है, अब तो आ ही गया होगा। स्टार्टिंग में पहला क्वेश्चन तो चलो आपके लिए नया था, अब तो सारे आने। अब फिर से देखो, हम यहाँ फोर को देख के आइडिया लगा रहे हैं यार, फोर एक्स स्क्वायर यानी टू एक्स हो जाएगा इसका ए, क्यों टू एक्स का स्क्वायर करेंगे चार एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और फोर जो है वो टू का स्क्वायर होता है, यानी बी हो जाएगा टू। बीच में क्या है लिखा है उसके बारे में सोचो ही मत, पहले लिख लो आइडेंटिटी के रूप में। ये लिख दो आप टू एक्स का स्क्वायर ए स्क्वायर, यहां लिख दो बी स्क्वायर, बीच में लिख दो माइनस टू ए बी, तो ए हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और फिर दो बार लिख दो इसको टू एक्स माइनस टू एक और टू एक्स माइनस टू, इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे वापिस यही आ जाएगा। है कोई मुश्किल? देखो देखकर वन ट्वेंटी वन किसका स्क्वायर होता है, इलेवन का, तो इसका मतलब इलेवन बी बन जाएगा ए स्क्वायर और फोर सी बन जाएगा बी स्क्वायर। बाकी बीच वाला तो हम माइनस टू ए बी लिखेंगे, वो उसकी कोई इशू नहीं है। एटी एट कैसे आएगा उसके बारे में चिंता छोड़ दो, बस ए स्क्वायर और बी स्क्वायर को सही से ढूंढ लो कि क्या हो सकते हैं। तो इलेवन बी का स्क्वायर हो जाएगा ये वन ट्वेंटी वन का बी स्क्वायर, और ये हो जाएगा फोर सी का स्क्वायर प्लस में बीच में लिखना है माइनस टू ए मतलब इलेवन बी और बी मतलब फोर सी, ये हो गया टू ए बी। तो a square minus two a b plus b square यानी ए माइनस बी का whole square, a minus b whole square, फिर उसको दो बार लिख दो, eleven b minus four c, eleven b minus four c, like this factorise हो गया। देखो फैक्टराइज the following expression, इन्होंने हिंट भी दे रखा है। ये फोर्टी फोर एल एम है, ये देखना फोर एल एम है, मेरे ख्याल से फोर एल एम ही है वो, हाँ फोर एल एम नहीं है क्या है बताओ, मैं भी तो ये बोल रहा हूँ, मुझे लग रहा था कहीं मिसप्रिंट तो नहीं है। ठीक है, देखो बेटा फैक्टराइज करना है ये क्वेश्चन नंबर सेवन में। तो यहाँ पर a plus B का होल स्क्वायर लग रहा है, और पता है अगर यहाँ पे कुछ और होता, फोर्टी फोर एल एम की जगह पर अगर मान लो सिक्सटीन एम स्क्वायर वगैरह कुछ होता, तो हम ये सोच लेते कि इसे पूरे को ए स्क्वायर बना दो, इसको बी स्क्वायर बना दो। पर अभी हम ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि दूसरा वाला बी स्क्वायर नहीं बन रहा है। तो पहले पूरा एक्सपेंड करेंगे, फिर दोबारा से एक आइडेंटिटी बनेगी जिसमें होल स्क्वायर आएगा। देखो कैसे इसको एक्सप्रेस, ये जो एक्सपेंड करने का है ये तो आपने नाइन्थ चैप्टर में सीख लिया है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर से ओपन करोगे तो A square plus B square plus two A B, two L M minus four L M, तो इसमें से ये माइनस हो जाएगा, माइनस टू एल एम बचेगा। तो A square plus B square minus two L M. एक बात और समझ लो कि अगर A square plus two A B plus B square हो या A square plus B square plus two A B हो, कोई फर्क नहीं पड़ता इस टू ए बी को आगे पीछे करने से। ये है ए प्लस बी का होल स्क्वायर ही पूरा सॉल्व करके। ऐसे इसमें भी देखो माइनस टू पीछे है तो माइनस टू ए बी पीछे भी हो सकता है, बीच में भी हो सकता है। A square minus two A B plus B square लिखा हो या A square plus B square minus two A B लिखा हो, पीछे की तरफ लिखा हो, इसे कोई फर्क नहीं है, है तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर ही, ठीक है ना। तो ये मैंने पीछे लिखा हुआ था इसलिए समझाने के लिए बोल दिया कि आप कहीं सोचोगे यार टू ए बी बीच में होता है, पीछे है यहाँ पर, तो कुछ अलग तो नहीं है, कुछ अलग नहीं है। तो ये बन गया क्या, A square plus B square minus two A B, यानी ए माइनस बी का whole square, A minus B whole square. तो दो बार लिख दो इसे, एल माइनस एम एक ब्रैकेट, फिर एल माइनस एम दूसरा ब्रैकेट, तो ये इसका फैक्टर हो गया, L minus M L minus M. Factor में जो भी चीजें आएंगी वो मल्टीप्लाई में आएंगी। फिर से यहां पर ए स्क्वायर क्या बनेगा, ए स्क्वायर ए स्क्वायर ही बने, मतलब ए जो है वो ए स्क्वायर बनेगा, क्योंकि इसे आप ऐसे लिख सकते हो ए स्क्वायर का स्क्वायर ऐसे, तो ए रेज टू फोर हो जाएगा। और इसे हम लिख सकते हैं बी स्क्वायर का स्क्वायर, यानी ए की वैल्यू जो है वो ए स्क्वायर है और बी की वैल्यू यहाँ बी स्क्वायर है। तो बीच में टू ए बी जब करोगे टू, तो ये ए हो गया और ये बी हो गया ऐसे।
तो ये बन गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी a plus b whole square. फिर दो बार लिख दो, ये पूरा ए स्क्वायर को मैं ए बोल रहा हूं, ये ए प्लस बी और a plus b square whole square था ना, इसलिए दो बार लिख दिया उसे। दो बार इसलिए लिख दिया क्योंकि फैक्टर कर रहे हैं तो फैक्टर में चीजें मल्टीप्लाई में दिखनी चाहिए। जैसे ट्वेंटी का फैक्टर लिखते हो तो two into two into five, तो मल्टीप्लाई में है ना टर्म से यहाँ पर। वैसे ही एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है, इसका फैक्टर ये होगा, एक मल्टीप्लाई ये दूसरा मल्टीप्लाई, यानी दो फैक्टर हो गए इसके। इसमें तीन फैक्टर हैं बीस के जैसे। Now we have second question. अब इस वाले क्वेश्चन में मतलब नाइन्थ चैप्टर को छोड़ा नहीं है, नाइन्थ चैप्टर को आगे कंटिन्यू किया है। नाइन्थ चैप्टर में हमने मल्टीप्लाई करना सीखा था, है ना, यहाँ पे फैक्टराइज करना सीख रहे हैं, लेकिन वो आइडेंटिटी सारी मल्टीप्लाई में जो यूज हुई थी यहाँ यूज हो रही है। देखो a square minus b square होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये होता है। तो ये ये इससे मैच नहीं कर रहा कहीं कहीं ना कहीं, है ना। चार को हम सोच सकते हैं कि दो का स्क्वायर है, यानी चार पी स्क्वायर को हम लिख सकते हैं टू पी का होल स्क्वायर, और नाइन को लिख सकते हैं थ्री क्यू का whole square. A square minus b square, a plus b a minus b, a plus b यानी एक बार प्लस और ए माइनस बी एक बार माइनस, बन गए दो फैक्टर। ये एक एक्सप्रेशन था और इसके ये दो फैक्टर हो गए, दोनों ब्रैकेट अलग अलग फैक्टर हैं, दो फैक्टर हैं। तो यहाँ इस वाले क्वेश्चन में हमें आइडेंटिटी ये वाले इस्तेमाल कर रहे हैं, a square minus b square. मतलब पहले वो जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है आपको, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन या ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है, पहले उसे किसी ना किसी आइडेंटिटी की फॉर्म में लेकर आओ। पहले तो पहचानो कि कौन सी आइडेंटिटी बन सकती है। फिर से देखो इसमें आइडेंटिटी बनेगी तो सही a square minus b square, लेकिन सिक्सटी थ्री किसी का स्क्वायर नहीं होता, वन हंड्रेड ट्वेल्व भी किसी का स्क्वायर नहीं होता, और लेकिन आइडेंटिटी वही बनेगी a square minus b square की। तो फिर और क्या करना पड़ सकता है एक्स्ट्रा? कॉमन। अगर कुछ कॉमन मिल रहा है तो पहले कॉमन ले लो।
ये सिक्सटी थ्री और वन हंड्रेड ट्वेल्व, इसमें जो कॉमन आ रहा है वो सेवन आ रहा है। सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सेवन सिक्सटीन जा वन हंड्रेड ट्वेल्व, यानी सेवन के टेबल में सिक्सटी नाइन आता है नाइन बार में सिक्सटी थ्री, और सेवन के टेबल में वन हंड्रेड ट्वेल्व आता है सिक्सटीन बार में। तो सेवन कॉमन लो, फिर जाके आइडेंटिटी का आएगा कंडीशन। सेवन कॉमन लिया तो यहां से बचा नाइन ए स्क्वायर और यहां से सिक्सटीन बी स्क्वायर। अब आ गए ऐसे नंबर जिनका स्क्वायर होता है, पहले नहीं थे। सिक्सटी थ्री किसी का स्क्वायर नहीं होता, इसलिए डायरेक्ट आइडेंटिटी नहीं बना पा रहे थे वहां पे हम। अब सेवन, ये नाइन है तो इसको हम लिख सकते हैं three a whole square, sixteen को फोर बी होल स्क्वायर, ऐसे। अब आइडेंटिटी बन गई a square minus b square, तो a plus b a minus b, a plus b a minus b, a plus b a minus b. ये आइडेंटिटी है चैप्टर नाइन की, a square minus b square is equal to a plus b a minus b. तो डायरेक्टली हमें यहाँ ए स्क्वायर सोच रहे थे तो वो नहीं बन पाया, सिक्सटी थ्री के किसी का स्क्वायर ही नहीं होता, तो दोनों में जो कॉमन मिला वो सेवन मिला, कॉमन लेने के बाद जो बचा वो नाइन और सिक्सटीन बचा, नाइन थ्री का स्क्वायर होता है, सिक्सटीन फोर का स्क्वायर होता है, फिर बन गया आइडेंटिटी। देखो यहाँ पे तो डायरेक्ट है, फोर्टी नाइन सेवन का स्क्वायर होता है, थर्टी सिक्स सिक्स का स्क्वायर होता है, तो हम डायरेक्टली इसे a square minus b square की फॉर्म में ला सकते हैं। मतलब क्वेश्चन में डायरेक्ट फॉर्म नहीं दिया होता, कुछ हमें चेंज करना पड़ता है आइडेंटिटी के रूप में, उसके बाद फिर वो सॉल्व हो जाता है। तो ये सेवन एक्स का होल स्क्वायर और ये सिक्स का square, a square minus b square, मतलब आप फोर्टी नाइन को सेवन लिख सकते हो, सेवन का स्क्वायर, थर्टी सिक्स को सिक्स का स्क्वायर लिख सकते हो। तो a square minus b square, तो ए प्लस बी और a minus b, like this, दो फैक्टर हो गए। अब यहाँ पे देखो, यहाँ सिक्सटीन तो ठीक है, सिक्सटीन तो फोर का स्क्वायर है, लेकिन यार x raise to the power five है जो कि ठीक नहीं है। किसी भी नंबर, किसी पावर का स्क्वायर फाइव नहीं आता, तो इसका मतलब यहाँ भी हमें कुछ कॉमन लेना चाहिए। तो x की पावर फाइव है, यहाँ x की पावर थ्री है, तो x की पावर थ्री कॉमन ले लो, जो बचेगा वो फिर उसका स्क्वायर हो जाएगा। अगर x raise to the power three common ले लें दोनों में से, तो यहाँ सिक्सटीन और x square बचा, यहाँ सिर्फ वन फोर्टी फोर बचेगा, ऐसे।
कैसे कॉमन लिया है, वापस मल्टीप्लाई करके कंफर्म कर लो। अगर इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई में पावर प्लस हो जाती है, तो x raised power three है और x power to है, यानी x raised power five हो गया। फिर x की थ्री का इससे करेंगे वही आ जाएगा। तो जो कॉमन लिया है वो कंफर्म करने के लिए या मेथड को पक्का करने के लिए चेक करना जरूरी होता है। अब ये बन जाएगा फोर एक्स का होल स्क्वायर और ये ट्वेल्व का स्क्वायर, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर होता है, और वो एक्स क्यूब रहेगा मल्टीप्लाई में, फोर एक्स होल स्क्वायर और ट्वेल्व का होल स्क्वायर। तो ये एक्स क्यूब ऐसे रहने दो। A square minus B square, A minus B और ए प्लस बी, देख लो तीन तीन हो रहे हैं, तीन तीन फैक्टर। एक्स क्यूब एक फैक्टर है, फिर एक दूसरा फैक्टर और ये तीसरा फैक्टर है। फैक्टराइज करने के बाद मतलब मल्टीप्लाई में चीजें आनी चाहिए, फैक्टराइज हो रहा है तो टर्म आएंगे, एक्सप्रेशंस आएंगे, मल्टीप्लाई में आएंगे, कोई दिक्कत नहीं। ये पूरा ब्रैकेट ही इसको ए मानना है आपको, क्योंकि ये पूरा ए स्क्वायर दिख रहा है और ये पूरा बी स्क्वायर दिख रहा है। पूरी ब्रैकेट को ए मान लो, दूसरे वाले ब्रैकेट को बी मान लो। तो ए स्क्वायर यानी ए प्लस बी, देखो ये पूरा ए हो गया, ए प्लस बी, ऐसे ये ए प्लस बी लिख दिया। पूरा एल प्लस एम जो पहला वाला है वो ए बन गया और प्लस बी, और जब ए माइनस बी लिखेंगे तो माइनस तो बड़ा खतरनाक है, मैंने आपको पहले भी बता रखा है। अब माइनस जब करोगे तो इनके साइन बदल देना, एल माइनस कर देना, एम प्लस का कर देना, माइनस एल प्लस एम, है ना भाई। अब एम से एम कट गया, एक प्लस का एक माइनस का, एल से एल कट गया, तो इस वाले ब्रैकेट से बच रहा है टू एल और इस वाले ब्रैकेट से बच रहा है टू एम, मतलब एक तरह से two into two into L into M इसके फैक्टर हो गए। मल्टीप्लाई में जो आते हैं वो सारे फैक्टर होते हैं। अब फॉर्मूला यहाँ भी पूरे इस सभी क्वेश्चन में वही लग रहा है, A square minus B square. तो ये जो है three X Y, three X Y हो जाएगा, थ्री एक्स वाई का होल स्क्वायर हो जाएगा और सिक्सटीन हो जाएगा फोर का स्क्वायर। तो A square minus B square यानी A plus B minus B कर दो। देखो थ्री एक्स वाई का होल स्क्वायर और ये फोर का स्क्वायर, तो A square minus B square, A plus B ये ए प्लस बी और a minus b like this. कितने आसानी से हो रहे हैं सारे, सभी में एक ही आइडेंटिटी लग रही है। देखो ये आइडेंटिटी के अंदर आइडेंटिटी घुसी पड़ी है। देखो a square minus two a b plus b square पहले से ही है, तो आप इसे लिख सकते हो x minus y whole square और ये बाहर जेड का स्क्वायर, यानी ये फैला हुआ फॉर्म है, एक्सपेंडेड फॉर्म है, ये इसका शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। अब पूरा फॉर्मूला फिर से बन गया एक, a square minus b square, पूरा ब्रैकेट ए हो गया ए स्क्वायर और दूसरा वाला बी स्क्वायर हो गया जेड। तो एक बार प्लस कर दो, यानी ये पूरा ए हो गया, ए प्लस बी, ये लिख दिया प्लस बी ऐसे, और ए ए मतलब x minus y minus b ऐसे, ये इस तरह से हो गया। यहां अब थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस बढ़ती जा रही हैं, अब थोड़े थोड़े सवाल आपके कठिन होते जाएंगे। देखो यहां पर ये वाला जो क्वेश्चन है, इसमें इस वाले एक्सप्रेशन को पहले छोड़ दो, उसे वहीं पड़ा रहने दो। आप सोचोगे सर आपने इसे छोड़ने का प्लान क्यों किया है, क्योंकि यहां देखो अगर हम इसे ए स्क्वायर बना देते हैं और इसे बी स्क्वायर बना देते हैं तो ये टू टू ए बी बन जाएगा, क्योंकि इधर से बी मिल जाएगा इधर से सी मिल रहा है, तो उसे वहां पर लीव कर दो इसी कंडीशन में, चाहे तो आप इसे ऐसे लिख के लीव कर दो ऐसे, और ये माइनस कॉमन ले लो बाहर, और आपको पता है जब माइनस कॉमन लेते हो तो ब्रैकेट के अंदर सबके साइन बदल जाएंगे, तो ये फोर बी स्क्वायर हो जाएगा प्लस का, ये हो जाएगा माइनस का, और ये प्लस का फोर्टी नाइन सी स्क्वायर। अब ये पूरा फॉर्मूला एक बन जाएगा, मतलब माइनस कॉमन लिया है। आपके दिमाग में सिर्फ एक ही सवाल आ सकता है अभी, क्योंकि नया है ये क्वेश्चन, कि सर हमने इसे क्यों छोड़ा, इसे ए स्क्वायर, इसे बी स्क्वायर और इसे टू ए बी बनाने का प्रयास क्यों नहीं किया। तो मैंने उसका आंसर शुरू में ही दे दिया कि टू ए बी में जो ए है यहाँ पर ए वाले में बी चाहिए और, और बी वाले में सी चाहिए, तो टू बी सी यानी बी सी वाले से ही बनेगा ये टू ए बी, जिसमें बी और सी हो, तो इसलिए ए वाला इग्नोर अभी छोड़ दिया हमने वहां पे अलग। अब ये पूरा आइडेंटिटी दोबारा से प्रॉपर बनाओ, अभी आइडेंटिटी बनी नहीं है ये तो कोई नहीं, इसे तो ऐसे लिख के छोड़ दो। फोर बी हो जाता है टू बी का होल स्क्वायर, Forty nine हो जाएगा सेवन सी का whole square minus two A B, ऐसे ऐसे टू बी का होल स्क्वायर से फोर बी स्क्वायर हो जाएगा, टू टू जब four, four seven twenty eight, twenty eight B C हो जाएगा और ये सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन हो जाएगा सी स्क्वायर। प्रभु जी आप लिख क्यों रहे हैं अभी साथ में, आप बोर्ड पर देखिए। तो ये एज it is लिख दो जैसा है, और यहां से ये बन गया A square minus two A B plus B square, यानी ए माइनस बी का whole square, A minus B whole square. अब A plus B A minus B हो जाएगा, A square minus B square. Question पूरा करने दो, A square minus B square यानी A plus B, A plus, देखो बी पूरा ए ब्रैकेट है तो ए प्लस बी ये ये हो गया ए प्लस बी, और दूसरा bracket A minus minus B, लेकिन जब माइनस लिखो तो ए माइनस बी यानी यहाँ ब्रैकेट के अंदर जो टर्म है इनके साइन बदल लेंगे क्योंकि आगे माइनस बैठा है डसने के लिए उन्हें, तो minus two B plus seven B, sign बदल दिया करो जब माइनस करना हो तो, नहीं तो एक स्टेप एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका दो टर्म, यानी ये इसका फैक्टर हो गया। ध्यान से समझ लेना इसको, दो तीन बार समझ लेना, टाइमलाइन डिस्क्रिप्शन में जाके टाइमलाइन का इस्तेमाल करके ये क्वेश्चन दो तीन बार अच्छे से देख लेना। अब थर्ड क्वेश्चन स्टार्ट हो गया, ये फिर आसान आ गया। कॉमन लेना है इसमें तो कुछ आइडेंटिटी बनी नहीं रही इसमें, कॉमन ले लो, यहाँ एक्स कॉमन दिख रहा है, एक्स कॉमन ले लो तो एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर नहीं एक्स बचेगा, एक्स कॉमन लिया आपने तो यहां से ए एक्स बचा प्लस बी, यानी एक फैक्टर ये हो गया, दूसरा factor A x plus B हो गया। इसमें फिर आसान आ गया क्वेश्चन, ये बीच में एक धांसू क्वेश्चन आया था, ये वाला बढ़िया क्वेश्चन आया था, अब फिर आसान आ गया। देखो यहाँ पे भी सिर्फ कॉमन ही बन रहा है फैक्टराइज करने के लिए, सेवन कॉमन ले लो, कॉमन के बाद अगर कोई कोई आइडेंटिटी बने तो लगा देना, नहीं तो मत लगाना। सेवन कॉमन लेंगे तो P square plus three Q square, और तो कुछ हो नहीं सकता, दो फैक्टर आ गए, एक सेवन फैक्टर है, एक दूसरा ब्रैकेट में P square plus three Q square.
नेक्स्ट, सब में कॉमन दिख रहा है टू एक्स, यहां से भी टू एक्स, यहां से भी two x, two x common ले लो, तो यहां से एक्स स्क्वायर बचेगा क्योंकि एक एक्स गया तो दो एक्स बचे, यहां से वाई बचेगा स्क्वायर में, यहां से जेड बचेगा स्क्वायर में। बस दो फैक्टर हो गए, एक फैक्टर टू एक्स और दूसरा फैक्टर ये ब्रैकेट है x square plus y square plus z square. अब यहां पर फिर से देखो बच्चों, यहाँ एम स्क्वायर कॉमन लेना है, मतलब यहाँ पे चार टर्म है, दो दो से कॉमन लेंगे और कॉमन लेने के बाद वो मुस्कान आनी चाहिए सेम ब्रैकेट वाली। अगर सेम ब्रैकेट नहीं आया तो कॉमन गलत हो रहा है, क्योंकि फिर वो ब्रैकेट कॉमन लेना पड़ता है ना। तो पहले अगर हम यहाँ पहले दो टर्म से एम स्क्वायर कॉमन ले लें तो ए प्लस बी बचेगा, ठीक है। यहाँ से एम स्क्वायर एम स्क्वायर उठा दिया, बाहर रख दिया, तो यहाँ ए प्लस बी, यहाँ से एन स्क्वायर बाहर ले लो तो बी प्लस ए, तो बी प्लस ए और ए प्लस बी एक ही बात होती है, इसमें मत कंफ्यूज होना। प्लस में आगे पीछे हो नंबर, ए प्लस बी या बी प्लस ए एक ही बात है। तो ये ब्रैकेट कॉमन सेम आ गया ना एक तरह से, तो आ गए ना मुस्कान आपके चेहरे पर कि आपने सही कॉमन लिया है। तो उस ब्रैकेट को कॉमन ले लो दोबारा से। अब ये ब्रैकेट को उठा के बाहर रख दो, तो इस ब्रैकेट के साथ जो बचा नंबर है वो एम स्क्वायर है, वो लिख दो। इस ब्रैकेट के साथ बचा हुआ एन स्क्वायर है, वो लिख दो। ये आगे दो फैक्टर, इसके दो फैक्टर हो गए, एक फैक्टर है ए प्लस बी और दूसरा फैक्टर है m square plus n square. कभी भी आपको वेरीफाई करना हो फैक्टर का मतलब क्या होता है, तो फैक्टर का मतलब मैंने आपको पहले बताया, जैसे ट्वेल्व का फैक्टर किया आपने, प्राइम फैक्टर करते हो आप। कई बच्चे तो प्राइम फैक्टर को एल सी एम बोलते हैं, उनको आदत सी हो जाती है। मैं कहता हूँ बच्चों प्राइम फैक्टर करो, सर एल सी एम कर रहे ना। अरे भाई एल सी एम दो नंबर का होता है और फैक्टर आप एक नंबर का करते हो, प्राइम फैक्टर करते हो। ये जो हम करते हैं ना, ये ट्वेल्व से टू बार में, फिर टू से थ्री बार में और थ्री से वन, इसे हम प्राइम फैक्टर कहते हैं, ना कि एल सी एम। हाँ, लेकिन अगर इसके साथ एक और नंबर आपने डाल दिया होता है एटीन और फिर दोनों को मिला के करते तो वो जो निकल के आता वो एल सी एम होता। एल सी एम दो नंबर तीन नंबर का आप एक साथ करते हो, प्राइम फैक्टर एक नंबर का करते हो। तो यहाँ प्राइम फैक्टर में इन तीनों के प्रोडक्ट से वापस बारह आ जाएगा। तो फैक्टर का मतलब यही होता है कि इन दोनों का प्रोडक्ट करो वापस, जो चैप्टर नाइन में आपने सीखा है, तो वापस यही आ जाएगा एक्सप्रेशन। बाइनोमियल का बाइनोमियल से प्रोडक्ट है।
बाइनोमियल का बाइनोमियल से मल्टीप्लाई है। वो जो हमने चैप्टर नाइन में सीखा था, पहले ब्रैकेट का पहला टर्म इंटू दूसरा ब्रैकेट पूरा, फिर पहले ब्रैकेट का दूसरा टर्म इंटू फिर से दूसरा ब्रैकेट पूरा, वो गाना भी बताया था, वैसे ही है। यहाँ भी कॉमन लेने वाली बात है, एल कॉमन मिल रहा है पहले वाले टर्म से, एल कॉमन ले लो तो एम प्लस वन, और यहां से वन कॉमन ले लो तो एम प्लस वन। कुछ कॉमन नहीं मिले तो वन ले लो, और चेहरे पे तो अब तो आई गई होगी, ब्रैकेट सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है, m plus one m plus one. अब इस ब्रैकेट को बाहर कॉमन ले लो तो एल प्लस वन, इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई में एल था तो एल बचा, इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई में वन है तो वन बचा, तो ये दो फैक्टर हो गए, m plus one l plus one. यहाँ पे ये ब्रैकेट पहले से ही सेम है, अपना काम पहले सॉल्व कर रखा था, बस हमें इस ब्रैकेट को बाहर कॉमन ले लेना है। सबसे बाहर लिख दो y plus Z, इस y plus Z के साथ बचा हुआ y है और इसके साथ नाइन बचा, ये दो फैक्टर हो गए। आप देखो यहाँ पर अगर कॉमन लेते समय रीअरेंजमेंट करना पड़े तो कर लेना, लेकिन स्टार्टिंग में जरूर नहीं करके देखो, जब ब्रैकेट कॉमन नहीं सेम नहीं आएगा तब। तो यहाँ अगर हम देखें तो फाइव वाई कॉमन है दोनों में, फाइव वाई, और इन दोनों में टू जेड कॉमन है, है ना, टू जेड कॉमन है, लेकिन कोशिश ये करें कि टू वाई जेड को आगे लिख दें और एट जेड को पीछे लिख दें, तो शायद दोनों में देखो यहाँ से अगर पांच कॉमन लेंगे तो चार बचेगा ना इस तरफ, तो यहाँ पे दो कॉमन लेंगे तो आगे चार बच जाएगा, तो थोड़ा सा आपको लगेगा ये अलग सर लग रहा है ब्रैकेट, तो आप ऐसे में ट्राई कर लो, लेकिन थोड़ा सा अगर पहले से ही देख लें, अगर हम five square minus twenty y आगे पीछे करते समय साइन नहीं बदलते, ध्यान रखना, साइन वही रहेंगे टर्म के, ये प्लस का टू वाई जेड है प्लस में ही रहने दो, और एट जेड माइनस का है माइनस में रहने दो, ऐसे। अब कॉमन लो, दो टर्म एक साथ कॉमन लेते हैं और इससे अलग लेते हैं, ऐसे करके, और ब्रैकेट सेम आते हैं जब कॉमन ले लेते हैं तो। फाइव वाई कॉमन है तो यहां से y और फाइव फोर ट्वेंटी यानी फोर, y minus four बचा, और टू कॉमन है और z common है यहां से, प्लस टू जेड, यहां से y और टू फोर जा एट फोर माइनस फोर, तो ये ब्रैकेट सेम आ गए, मतलब हमने रीअरेंजमेंट सही किया है और अब फैक्टर सही जा रहे हैं। तो अब इस ब्रैकेट को कॉमन लेना है बाहर, y minus four five y plus two z, ये है।
तो अब ये सेकंड क्वेश्चन था जिसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना था। यहाँ पर भी देखो बच्चों, कॉमन के ही सारे, इन दोनों से अलग कॉमन देखेंगे, इन दोनों से अलग कॉमन देखेंगे। यहाँ कुछ कॉमन नहीं देख रहा, वन मिल जाएगा। जहाँ कुछ कॉमन नहीं होता वहाँ वहाँ वन कॉमन ले लेते हैं, बस ब्रैकेट सेम बनने चाहिए। तो यहाँ अगर हम टू टू कॉमन लें, टू और ए पहले वाले दो टर्म में टू ए कॉमन ले लें अगर, तो फाइव बी बचेगा, क्योंकि टू फाइव जो टेन होता है और ए बी, और यहाँ से बचेगा सिर्फ टू, क्योंकि चार दो ए बाहर आ गया और दो बाहर आ गया, दो बचा, दो दूनी चार होता है ना, टू टू फोर। और फाइव बी प्लस टू में कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा है तो प्लस वन कॉमन लो। यहाँ जो प्लस है प्लस का ही करना पड़ता है, प्लस वन कॉमन लिया तो यहाँ एज it is वही रहेगा फाइव बी प्लस टू। और सबसे अच्छी बात तो है कि ब्रैकेट सेम आ जाते हैं, कॉमन लेते ब्रैकेट सेम आ रहे हैं तो आपकी गाड़ी सही ट्रैक पे चल रही है। तो अभी ब्रैकेट बाहर कॉमन लोगे फाइव बी प्लस टू, और यहाँ जब कॉमन ले लिया तो two a plus one, two a plus one बचा, तो ये दो फैक्टर आ गए। फाइव बी प्लस टू पहला वाला ब्रैकेट एक फैक्टर हो गया, दूसरा फैक्टर इस ब्रैकेट के साथ जो मल्टीप्लाई में था टू ए वो यहाँ लिख दिया, और ये इसके साथ जो मल्टीप्लाई वन था वो यहाँ लिख दिया। जब कॉमन उठा लेते हैं ना तो फिर जो बचता है वो लिख देते हैं दूसरे ब्रैकेट में। अब अगले वाले क्वेश्चन में देखो बेटा, इसमें देखो अगर मैं डायरेक्ट अभी थोड़ा सा रीअरेंजमेंट ना करूँ तो मुझे थोड़ी दिक्कत लग रही है कि अगर हम यहाँ से कॉमन लेंगे, टू कॉमन दिख रहा है क्योंकि सिक्स और फोर में टू कॉमन है और वाई भी कॉमन है, टू वाई कॉमन तो ले लेंगे, पर यहाँ जो बचेगा वो टू बचेगा और यहाँ बचेगा, यहाँ पे एक्स वाला टर्म बच रहा है, यानी थोड़ा सा आगे पीछे कर लेना चाहिए हमें, रीअरेंजमेंट करना चाहिए कॉमन लेने से पहले। सिक्स एक्स वाई इसके साथ में हम नाइन एक्स को कर सकते हैं, यहाँ नाइन एक्स को इसके साथ कर दिया और इसमें minus four y plus six कर दिया, ऐसे करके भी कर सकते हैं। रीअरेंजमेंट किया है, साइन नहीं बदला है, केवल आगे पीछे रीअरेंजमेंट करना पड़ेगा आपको, कॉमन सही आना चाहिए, ब्रैकेट सही आना चाहिए उसके लिए। अब दोनों में थ्री कॉमन है और एक्स कॉमन है इन दोनों में, तो थ्री और एक्स कॉमन ले लिया तो थ्री टू या सिक्स होता है, तो टू वाई माइनस थ्री बचा, टू वाई माइनस थ्री, और इन दोनों में फोर वाई और सिक्स में टू कॉमन है, लेकिन साइन हमेशा यही लेंगे, माइनस का है तो माइनस का लो, टू कॉमन ले लो, तो टू टू जा फोर होता है, तो यहां से टू बचा टू वाई, और टू थ्री या सिक्स होता है तो यहां से माइनस थ्री बचा। आप कहोगे सर यहाँ प्लस है, आपने माइनस क्यों किया? क्योंकि बाहर माइनस कॉमन लिया हुआ है। मल्टीप्लाई करके चेक कर लो, आपको डाउट होता है कि आपका कॉमन गलत है या सही है तो मल्टीप्लाई करके चेक कर लो। थ्री टू या सिक्स एक्स वाई और थ्री थ्री या nine minus nine x, minus two का टू से करोगे टू टू या फोर वाई माइनस का माइनस टू का माइनस थ्री से करो, माइनस माइनस प्लस होता है मल्टीप्लाई में, तो टू थ्री सिक्स हो जाएगा प्लस का, यानी सही लिया है कॉमन। ब्रैकेट भी सेम आ रहे हैं। अब ब्रैकेट को कॉमन ले लो, टू वाई माइनस थ्री और दूसरा bracket three x minus two बचा। Now we have exercise fourteen point two बच्चों, और इसमें पहला क्वेश्चन फिर से वही आइडेंटिटी है, a square minus b square, वहां पावर फोर है तो इसको ऐसे भी तो देख सकते हो आप, ए स्क्वायर का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का स्क्वायर, तो a square plus b square, a plus b हो गया ये, और ए माइनस बी हो गया, a plus b a minus b, a plus b a minus b. इसको और आगे कर सकते हो आप, इसे यहीं छोड़ सकते हो ए, क्योंकि इसका तो कोई आइडेंटिटी आपने पढ़ा नहीं है। A square plus b square ऐसे रहने दो, यहां कर दो फिर से a square minus b square क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये हो गया फैक्टराइज। फोर्टीन पॉइंट टू तो पहले भी चल रही थी, तो हमें लगा नया एक्सरसाइज शुरू हो गया। हाँ क्वेश्चन नंबर फोर है। देखो बच्चों यहाँ पे फिर से एक फॉर्मूला बन रहा है वही वाला, पी स्क्वायर का स्क्वायर कर दो और ये नाइन का स्क्वायर कर दो, एटी वन नाइन का स्क्वायर होता है, तो a square minus b square, a plus b a minus b, तो यहाँ एज it is रहने दो पी स्क्वायर प्लस नाइन, यहाँ ए स्क्वायर, और इसको फिर से थ्री को नाइन को थ्री का स्क्वायर कर दो, नाइन को फिर से थ्री का स्क्वायर कर दिया, तो a plus b a minus b हो गया ये पी स्क्वायर प्लस नाइन, तो ऐसे रहने दो, यहाँ ए प्लस बी और ए माइनस बी ऐसे हो। हाँ बच्चों अब हमारे पास एक्सरसाइज फोर्टीन पॉइंट टू का क्वेश्चन नंबर फोर है, और यहाँ पर क्वेश्चन को देखते ही समझ में आ जाएगा कि कौन सी आइडेंटिटी इस्तेमाल करनी है, a square minus b square, है ना, ये लग रही है ना आइडेंटिटी। बस हमें इतना सा चेंज करना होगा कि पहले हम इसको आइडेंटिटी के फॉर्म में दिखें, ए स्क्वायर का होल स्क्वायर और बी स्क्वायर का होल स्क्वायर ऐसे।
पहले ऐसे लिख दो, फिर आइडेंटिटी बन गई a square minus b square, यानी ए प्लस बी, ए तो ए स्क्वायर है और ए प्लस बी ये हो गया a plus b, a minus b, a minus b, ऐसे। फिर से एक बार आइडेंटिटी और बन गई a square minus b square की, a square plus b square और ए प्लस बी और ए माइनस बी। ये पूरी तरह से अब आपका फैक्टराइज हो गया। ठीक है भाई, आइडेंटिटी तो यही वाली लगी थी a square minus a plus b a minus b, लेकिन दो बार लगी, एक बार स्टार्टिंग में लगी, तब ए स्क्वायर जो था वो ए था और बी स्क्वायर वो बी था। तो ए स्क्वायर आप पूरे ब्रैकेट को ए मान लो, ए स्क्वायर को देखो ही मत, वो पूरा ए है, एक बार प्लस एक बार माइनस, तो प्लस वाला एज it is रहा और माइनस वाले में फिर से आइडेंटिटी लगा दी, वही वाली identity a square minus b square, वही आइडेंटिटी लग रही है इसमें भी, a square minus b square की। तो पी स्क्वायर का स्क्वायर कर दो और इसे कर दो नाइन का स्क्वायर, ऐसे। फिर a plus b a minus b, a plus b a minus b हो गया ना। फिर एक बार आइडेंटिटी यहां लगेगी क्योंकि थ्री को नाइन को हम थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, इसे तो ऐसे रहने दो पी स्क्वायर प्लस नाइन, और इसे कर दो पी स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर, ऐसे। तो a plus b a minus b फिर से हो जाएगा पी स्क्वायर प्लस नाइन और a square minus b square, a plus b a minus b, that's it. तो दो दो बार यूज हो रहा है, पावर फोर थी ना इसलिए। नाइन को हमने थ्री का स्क्वायर लगा दिया, फिर से फॉर्मूले जैसा बन गया a square minus b square, a plus b a minus b. यहां भी वही लगना है फॉर्मूला, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर कर दो, देखो ऐसे, और y plus Z के स्क्वायर का स्क्वायर कर दो। पहले हमने किसी भी क्वेश्चन को आइडेंटिटी के रूप में लिखना पड़ता है, ऐसे भी लिख दिया हमने ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर, तो फिर एक बार प्लस एक बार माइनस, और फिर माइनस वाले में फिर से फॉर्मूला बनेगा, यानी हर ये फॉर्मूला दो दो बार यूज हो रहा है सभी क्वेश्चंस में। देखो ए, देखो बेटा ए प्लस बी, देखो ये प्लस बी जब लिखूंगा तो यहाँ ब्रैकेट लगाना पड़ेगा क्योंकि इस तरह से है, इसे कर्सिव करली ब्रैकेट कर देता हूँ इसे मैं ऐसे, ए प्लस बी हुआ ये, और ए माइनस बी ये हुआ ऐसे। तो यहाँ तो हम ओपन कर सकते हैं ए प्लस बी के होल स्क्वायर से इस पूरे ब्रैकेट, करली ब्रैकेट, इसको छोटे वाले ब्रैकेट को, और यहाँ फिर से a plus b minus b कर सकते हैं। यानी यहाँ एक अलग आइडेंटिटी लग रही है ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाली, एक्स स्क्वायर ऐसे रहने दो, ए प्लस बी का whole square a square plus b square plus two y z, ये वाला ये ब्रैकेट बन गया। अब एक ये एक फैक्टर बन गया, और इसे a square minus b square यानी ए प्लस बी और ए माइनस मतलब माइनस वाई और minus z, a minus b. देखो माइनस है इसलिए दोनों के साइन बदल जाएंगे, ब्रैकेट के बाहर अगर माइनस हो तो सबके साइन बदल जाते हैं। तो अब देखो कितना बड़ा फैक्टर आ गया इसके, एक ये फैक्टर हो गया, दूसरा ये फैक्टर हो गया और तीसरा ये फैक्टर हो गया। मुश्किल नहीं है, थोड़ा स्टेप ज्यादा है। पहले हमने एक बार रिपीट कर देता हूं मैं। पहले एक्स स्क्वायर, एक्स की रेज टू the four है तो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर कर दिया, यहाँ पावर फोर था तो इसका भी स्क्वायर का स्क्वायर कर दिया। जब तक हम स्क्वायर करेंगे नहीं, स्क्वायर वाला फॉर्मूला यूज कर नहीं सकते। तो ये पूरा इस एक्स स्क्वायर और एक्स को ये पूरे को ए मानो तो a plus b a minus b. फिर चलो कर दिया ये काम। अब यहाँ पे हमें लग रहा है कि और खुल सकता है ये ए प्लस बी को होल स्क्वायर से, a square plus b square plus two a b से खोल दिया, ये पूरा ब्रैकेट एक बन गया। यहाँ पे फिर से फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है a square minus b square, a plus b और ए माइनस बी। लेकिन जब माइनस किया तो ये दोनों प्लस के थे, दोनों माइनस के हो जाएंगे। ये तो माइनस में आपको याद रखना पड़ेगा कि ब्रैकेट के बाहर अगर माइनस है तो दोनों टर्म प्लस वाले जो है माइनस के हो जाएंगे, ब्रैकेट खोल के अगर लिखेंगे तो। देखो सेम टू सेम उसी के तरह ही ये भी क्वेश्चन है, बस यहाँ पर ब्रैकेट का फर्क आया है, एक्स माइनस जेड कर दिया है। तो पहले हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर का square, x raise by four है ना, इसे टू इंटू टू फोर होता है, और एक्स माइनस जेड के स्क्वायर का स्क्वायर, यही तो किया है ना पिछले क्वेश्चन में भी। क्वेश्चन रिपीट तो नहीं है, देख लेना, डिट्टो ऐसे ही था, थर्ड वाले से रिपीट तो नहीं कर रहा ना, बस साइन का फर्क है, बिल्कुल सेम टू सेम है। अब हम क्या करेंगे, ए प्लस बी, देखो ए प्लस बी ये है, प्लस बी ये ये ए प्लस बी हो गया, और a minus b, a minus B, ऐसे a minus b, a plus b a minus b। तो यहां फिर से ए माइनस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला लगेगा, एक्स स्क्वायर तो रहने दो, ए माइनस बी का whole square, a square plus b square minus two a b यानी एक्स जेड, ये पूरा एक ब्रैकेट पहले की तरह तो हुआ है। अच्छा हुआ दोबारा आ गया तो आपको थोड़ा सा और अच्छे समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे ए माइनस बी के होल स्क्वायर से ओपन किया है और यहाँ पे ए प्लस बी के होल स्क्वायर से ओपन किया था, करा तो एक जैसा ही है काम। और यहाँ फिर से a plus b a minus b, a plus b पूरा ब्रैकेट है एक्स माइनस जेड, ये हो गया ए प्लस बी, और ए माइनस बी करेंगे तो देखो ये माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, साइन बदल जाते हैं ना, तो x plus में है वो माइनस में हो जाएगा, z minus में वो प्लस में हो जाएगा, तो माइनस एक्स प्लस जेड। ये पिछले क्वेश्चन की तरह किया है, लेकिन अभी इसमें थोड़ा सा काम बढ़ गया है, थोड़ा सा बढ़ा है। जैसे x से x cut रहा है, काट दो, यहाँ पे x और x plus हो जाएगा, प्लस कर दो, यहाँ भी x square x square plus हो जाएगा, तो two x square plus z square minus x z, ये हो गया एक ब्रैकेट, एक फैक्टर। दूसरा factor x plus x two x, two x minus z, ये टू, हाँ, और इसके बाद में इंटू जेड, ये है बच्चों तीन फैक्टर। ठीक है, प्रैक्टिस करोगे जब भी पक्के होंगे भाई। एक बार समझ लिया लेकिन खाली समझ, आप देखो फॉर्मूला चेंज हो गया, सिर्फ समझने से काम नहीं चलेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। मैथ समझ में तो आ जाती है लेकिन पक्का तब होता है जब आप उसकी प्रैक्टिस करते हैं। एक बार देख के समझ लो, फिर बिना देखे उसे करके देखो, अगर अटक जाओ फिर समझ लो, लेकिन एक दो बार बिना देखे जरूर करो पक्का करने के लिए। देख देख के किया तो समझ लो जब टेस्ट में आएगा तो अटकने का चांस रहेगा, ज्यादा टाइम लगेगा, गलती के चांस रहेंगे। इसलिए बिना देखे कठिन सवालों को जरूर प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए। देखो अब इसमें क्वेश्चन को देखते ही फॉर्मूला मुझे याद आ रहा है कि यार ये a square minus two a b plus b square हो जाएगा, ये तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, फिर उसको दो बार लिख देंगे, है ना। तो पहले हम चेंज करें, ये ए रेज टू पावर फोर है ना, इसको ए स्क्वायर का स्क्वायर बना दें, ये हो गया ए स्क्वायर, और b raise to power four है, इसको हम बना दें बी स्क्वायर का square minus two a b, two a b. तो ये बच्चों आपका ए स्क्वायर बन गया प्लस ये बी स्क्वायर बन गया और ये माइनस टू ए बी, तो ये बन जाएगा a minus b whole square. फिर इसको दो बार लिख देंगे, ब्रैकेट को दो बार लिखेंगे, ब्रैकेट को दो बार लिखना, A plus B A plus A plus B A minus B मत कर देना गलती से, वो आगे होगा, दो बार लिख दिया। अब फिर हो रहा है A plus B A minus B, क्योंकि ये ये भी तो एक फॉर्मूला है, A square minus B square, A plus B A minus B, ये तो इस ब्रैकेट से आ गया, और इस ब्रैकेट से भी A plus B A minus B, like this. ये हो गए चार फैक्टर, दो सेम हो रहे हैं, ए प्लस बी वाले हो रहे हैं दो, और ए माइनस बी वाले भी दो हो रहे हैं। लो फैक्टराइज, अगला क्वेश्चन आ गया। यहां पर ये आया एक ऐसा क्वेश्चन, पहली बार आपकी लाइफ में एंट्री कर रहा है लेकिन अभी जाने वाला नहीं है आपकी लाइफ से। नाइन्थ कर लो, टेंथ कर लो, जिंदगी में मैथ कभी भी करोगे, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग कहते हैं इसे। ये जो क्वेश्चन है ये मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से फैक्टराइज होता है, इसको ध्यान समझेंगे। चार पांच क्वेश्चन जो भी हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो बेटा यहाँ पर इस ये जो पी स्क्वायर है इसका कॉफिशिएंट वन है, और ये पी का कॉफिशिएंट सिक्स है, और ये कांस्टेंट टर्म एट है। इसको हम पी के कॉफिशिएंट यानी पहले वाला जो एक्स स्क्वायर होता है या पी स्क्वायर होता है या ए कुछ भी हो स्क्वायर होता है, उसके कॉफिशिएंट को हम ए कहते हैं। ए वन है, बी सिक्स है और सी एट है। पहले ये पहचान लो, इसमें तीनों कॉफिशिएंट को पहचानो, ए बी सी को। अब इसमें क्वेश्चन इसमें कैसे फैक्टराइज करते हैं मैं आपको सिखा रहा हूँ, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग। इस मेथड को कहते हैं मिडिल टर्म स्प्लिटिंग। हमेशा काम आता है, नाइन्थ में भी खूब सारा काम आएगा, नाइन्थ में, टेंथ में काम आएगा, किसी एक चैप्टर नहीं किसी भी चैप्टर में काम आ जाता है। तो देखो यहाँ पे मिडिल टर्म सिक्स है, मिडिल टर्म बी होता है और बी सिक्स है, यानी मिडिल टर्म यानी बी को हमें ऐसे दो नंबर में स्प्लिट करना होता है, ऐसे दो नंबर में तोड़ना होता है। दो नंबर मान लो पी और क्यू है, या इसमें पहले से पी दिया हुआ है तो मैं एग्जांपल के तौर पे मान लो कुछ और दे देता हूँ। वो दो नंबर मान लो आर और एस है। पी को ऐसे दो नंबर में स्प्लिट करना होता है कि जो आर प्लस एस है, यानी उन दो नंबर जिसमें स्प्लिट किया है उनका सम तो बी आना चाहिए, तो बी को तोड़ रहे हो ना आप, और आर और एस का जो प्रोडक्ट है वो ए सी के प्रोडक्ट के इक्वल आना चाहिए। अब इसी बात को मैं नंबर बताता हूँ। बी यहाँ पे सिक्स है, यानी सिक्स को हमें ऐसे दो नंबर में तोड़ना है जिनका जोड़ तो सिक्स आए लेकिन मल्टीप्लाई करके एट आए, क्योंकि यहाँ ए सी का प्रोडक्ट एट है। भाई ए सी का प्रोडक्ट होना चाहिए ना, ए यहाँ पे वन है और सी यहाँ पे आठ है। तो मिडिल टर्म को कोई बात नहीं, आराम से समझो, और एक नहीं है ऐसे सारे क्वेश्चन आराम से समझाऊंगा, किसी ना किसी क्वेश्चन में दिमाग क्लिक कर जाएगा, बस एफर्ट कर देना पॉजिटिव सेट ऑफ माइंड से। देखो हमें सिक्स को तोड़ना है दो ऐसे नंबर में जिनको जोड़कर सिक्स आए, जोड़कर या घटा के सिक्स आए, और उनको गुणा करके उनका प्रोडक्ट करके एट आए। तो सिक्स को अगर हम चार और दो में तोड़ दें तो चार प्लस दो सिक्स होता है और चार इंटू दो एट होता है। तो मुश्किल नहीं है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला इस एक्सरसाइज का। इस एक्सरसाइज का छोड़ो, इस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी पर बेस्ड अगले वाले एक्सरसाइज में बहुत सारे डिवाइड आएंगे, तो हम पहले मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करके उनको फैक्टराइज करेंगे, उसके बाद फिर डिवाइड होगा। तो ये वाला तो आपको समझ में आ गया कि चलो आपने सिक्स को तोड़ दिया दो और चार में, तो दो प्लस चार छः होता है, और दो इंटू चार जो होता है एक इंटू आठ, यानी ए और सी, नहीं ये भी आठ ये भी आठ। हाँ भाई शर्त तो पूरी हो रही है, छोटे नंबर हैं इसलिए आराम से समझ में आ जाएगा। जो बड़े नंबर आएंगे तो वो भी मैं आपको अलग से प्रैक्टिस करवाऊंगा। अब जैसे कि आपको कभी ये लगे कि सर ने सिक्स और टू में सिक्स को टू और फोर में बता दिया, हम तो सोचते थ्री प्लस थ्री, हम तो सोचते वन प्लस फाइव भी सिक्स होता है, हम सोचते थ्री प्लस थ्री भी सिक्स होता है। हाँ बिल्कुल सही सोचते हैं, ऐसा होता है, लेकिन हमें दोनों शर्तें पूरी करनी है ना, प्लस करके सिक्स आए और मल्टीप्लाई करके एट आए, तो मल्टीप्लाई करके एट चाहिए ना। तो अगर आपको ऐसे स्प्लिटिंग करना ना आए बाय the way, तो आप क्या करो, जो एट जो मल्टीप्लाई करके लाना है ना, एट लाना है, उसके प्राइम फैक्टर कर दो, टू से फोर बार में और टू से टू बार में और टू से वन बार में। तो मल्टीप्लाई करके एट लाना था ना, तो एट के जो नंबर आने प्राइम, इसमें आप आप खेल खेलो, इन नंबर के साथ प्ले करो, यानी दो को मल्टीप्लाई कर लिया, उसमें एक जोड़ के देख लिया या घटा के देख लिया। जैसे मैंने टू टू जा four, four plus two six, यानी दो न, दो ग्रुप बनाना पड़ेगा नंबर का, फिर उनका प्लस या माइनस देख, देखना पड़ेगा कि हमारा जो आना चाहिए सिक्स वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पक्का तो तब होगा जब हम और क्वेश्चन करेंगे। अभी फिलहाल ये समझो कि हम p square plus six p plus eight, eight को तोड़ना है हमें कौन से दो नंबर में, फोर और टू में, two p plus four p plus eight, बस इतना सा काम है। टू और फोर में ही क्यों तोड़ना है वो जरूर समझ के रखना। तोड़ने के लिए सिक्स को थ्री प्लस थ्री में भी टूट सकता है, वन प्लस फाइव भी सिक्स होता है, लेकिन क्योंकि प्रोडक्ट जो है ना, इनके प्रोडक्ट के इक्वल आना चाहिए, जो यहाँ वन होता है, वन और एट का प्रोडक्ट एट होता है, तो टू और फोर का प्रोडक्ट भी एट होता है, यानी प्रोडक्ट आना चाहिए उनका सम जो नंबर है उनका प्रोडक्ट एट आना चाहिए और सम सिक्स आना चाहिए।
अब कॉमन यहीं तक प्रॉब्लम है, इसके आगे तो वही पिछले वाले क्वेश्चन है जो जिसमें हम कॉमन लेते थे, चार टर्म वाले। इन दोनों में कॉमन पी है, पी कॉमन ले लो, पी प्लस टू, यहां से टू कॉमन ले लो, नहीं फोर कॉमन ले लो, तो पी प्लस टू। ये ब्रैकेट देखो सेम आ गए, पहले भी हमने ऐसे बहुत सारे प्रैक्टिस किए थे जिसमें ब्रैकेट सेम आ रहे थे। तो एक फैक्टर हो गया, ब्रैकेट बाहर ले लो कॉमन, पी प्लस टू और दूसरा पी प्लस फोर, हो गया फैक्टराइज। अभी ये पहला क्वेश्चन है, कोई नहीं, लाइफ में पहला क्वेश्चन है, इस एक्सरसाइज का भी पहला क्वेश्चन है इस तरह से मिडिल टर्म स्प्लिटिंग वाला। तो मैं दूसरे क्वेश्चन में भी एफर्ट करता हूं, आप इस इसको थोड़ा समझे हैं तो। यहाँ पे मिडिल टर्म माइनस टेन है, बिना प्रेशर के सोचो, माइनस टेन को ऐसे दो नंबर में स्प्लिट करना है जिनका सम करके तो माइनस टेन ही आए। भाई माइनस दस को तोड़ रहे हो तो सम करके माइनस बीस थोड़ा लाओगे, रुक जाओ और बच्चों को भी सोचने का टाइम दो। टेन को ऐसे दो नंबर में स्प्लिट करना है जिनका सम करके मतलब माइनस टेन ही आए और प्रोडक्ट करके ट्वेंटी वन आए, तो माइनस थ्री और माइनस सेवन। लेकिन प्रोडक्ट करके ट्वेंटी वन क्यों कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे वन है, यहाँ ट्वेंटी वन है, इनका प्रोडक्ट ट्वेंटी वन ही आना है। तो मैं आपको मैंने आपको पहले बताया ना, फैक्टर करके भी देख सकते हो। देखो यहाँ से थ्री से सेवन बार में और सेवन से वन, दो ही नंबर है, इन्हीं दो नंबर के साथ खेलना है। तो minus three minus seven minus ten होता है और थ्री सेवन ट्वेंटी वन होता है। ज्यादा नंबर होते तो दो नंबर का ग्रुप बनाते हैं, मल्टीप्लाई करके दो नंबर ग्रुप बनाना पड़ता है, फिर उनमें खेलना पड़ता है, प्लस उतना आना चाहिए जितना बीच वाला टर्म हो। तो ये स्प्लिट हो जाएगा minus three q minus seven q और ये प्लस ट्वेंटी वन, ठीक है। माइनस टेन को तोड़ दिया minus three q minus seven q में, बस यहीं तक मुश्किल है, इसके आगे आपने कर रखा है। कॉमन लेना है, सेम ब्रैकेट आना चाहिए, ऐसे पहले क्वेश्चन कर रखे हैं आपने। क्यू कॉमन ले लो तो क्यू माइनस थ्री और यहाँ माइनस सेवन कॉमन ले लो तो क्यू माइनस थ्री, क्योंकि देखो सेवन थ्री ट्वेंटी वन होता है ना भाई, तो क्यू माइनस थ्री आया नहीं आया, तो ये q minus three bracket same हो गया और क्यू माइनस सेवन का दूसरा ब्रैकेट हो गया, क्यू माइनस थ्री और q minus seven, q minus three और क्यू माइनस सेवन। आगे फैक्टर अभी थोड़ा गया, पिछली बार से थोड़ा ज्यादा समझ में आया होगा इस बार, है ना। अब इससे भी ज्यादा अगले वाले में समझ में आएगा। देखो मिडिल टर्म सिक्स है, सिक्स को ऐसे दो नंबर में स्प्लिट करना है कि उनका सम तो सिक्स आए वो भी प्लस में, लेकिन प्रोडक्ट आए वन और माइनस सिक्सटीन का प्रोडक्ट माइनस सिक्सटीन होता है, माइनस सिक्सटीन आए, मल्टीप्लाई करके माइनस में आए और सम करके प्लस में आए, यानी एक नंबर माइनस में एक नंबर प्लस में लेना पड़ेगा और बड़ा वाला नंबर प्लस में लेना पड़ेगा, तभी तो उनका डिफरेंस प्लस में आएगा। तो प्रोडक्ट करके सिक्सटीन आना चाहिए, सिक्सटीन के फैक्टर कर लो, टू एट जा, टू फोर जा, टू टू जा, प्राइम फैक्टर करना। तो अब यहाँ दो नंबर साथ खेलना है, चार आना आठ आना चाहिए। टू टू जा, फोर टू जा, eight, eight minus two, eight minus two, देखो एट माइनस टू आएगा सिक्स और एट इंटू माइनस टू आएगा माइनस सिक्सटीन। तो आ तो गया p square plus eight p minus two p minus sixteen. P common ले लो तो p plus eight, यहाँ माइनस टू, यहाँ जो भी साइन होता है ना उसी साइन के साथ कॉमन लिया करो, तो यहाँ बदल जाता है साइन, p plus eight, तो ये ब्रैकेट ऑलवेज सेम आता है बच्चों, p plus eight और p minus two, हो गए दो फैक्टर। अरे फोर्टीन पॉइंट टू हो गई क्या पूरी? अरे तीन ही क्वेश्चन समझने के लिए थे। अरे यार चलो कोई नहीं, अभी और आएगा, इसमें आएंगे मिडिल टर्म स्प्लिटिंग और भी हैं इसमें है, जब डिवाइड करते समय ऊपर वाले टर्म को मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करनी है। चलो कोई नहीं। Now we have exercise fourteen point three बच्चों, और इसके फर्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग पहुंच चुके हैं और यहाँ पर डिवाइड करना है। इसको ऐसे लिखो और इसे अपॉन में लिख दो फिफ्टी सिक्स एक्स, ठीक है ना, ऐसे लिख दो। और देखो बेटा डिवाइड में पावर माइनस होती है, ये तो हमने चैप्टर ट्वेल्व से सीख रखा है। एक्स रेज्ड पावर फोर है और x raised to power one है। इसके दो तरीके हैं, या तो डिवाइड पावर माइनस कर लो, या मेरे पास एक और तरीका है जो मैं जनरली अप्लाई करता हूँ। मैं ऐसे लिख देता हूँ, मैं देखता हूँ कि जिधर छोटी पावर है, नीचे एक्स की पावर वन है ना, तो मैं इसको ऐसे तोड़ देता हूँ एक्स इंटू एक्स क्यूब और नीचे फिफ्टी सिक्स और एक्स। ये अपनी आदत है क्योंकि एक्स एक्स कट जाएगा और ट्वेंटी एट वन जा ट्वेंटी एट टू जा, तो one by two x cube ये बचा। मतलब x की पावर फोर थी ना, उसको वन और थ्री में तोड़ दिया, स्प्लिट कर दिया पावर को, क्योंकि मल्टीप्लाई पावर प्लस हो जाती है, फिर से फोर हो जाएगा अगर प्लस करना चाहो तो। तो डिवाइड बिल्कुल आसान हो गया। देखो यहाँ भी वैसा ही करूंगा मैं, माइनस थर्टी सिक्स वाई का क्यूब अपॉन में नाइन वाई का स्क्वायर। देखो नाइन से थर्टी सिक्स कट जाएगा चार बार में, ठीक है। यहाँ पावर टू है, यहाँ पावर थ्री है, या तो पावर माइनस कर लो या दो और एक में स्प्लिट कर लो, जो आपकी इच्छा हो, जो आपको आसान लगे वो करो। तो मैं एक लाइन एक्स्ट्रा करता हूँ, minus thirty six y into y square upon में नाइन वाई स्क्वायर, ये वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट गया, नाइन फोर जा thirty six, minus four y बचा। ये आंसर हो गया डिवाइड करके। नाउ भैया बच्चों नेक्स्ट बहुत इजी इजी है, sixty six p Q square are cube और divided by eleven Q R square. Please keep quiet. अब देखो आप जैसे मैं पावर को स्प्लिट कर रहा था, आप पावर को स्प्लिट करो या डायरेक्ट कर दो। इलेवन सिक्स जा सिक्स सिक्स, क्यू से ये क्यू का स्क्वायर कट जाएगा, आर स्क्वायर से आर क्यूब कट जाएगा, एक आर बचेगा। ऐसे भी कर सकते हैं। पावर मतलब एक तरह से हम डिवाइड कर रहे हैं, पावर को माइनस कर रहे हैं, तो तो ऊपर से बचा सिक्स और पी एक बचा हुआ है और क्यू की एक पावर बची हुई है और आर की भी एक पावर बची हुई है, six P Q R. Next देखो thirty four x cube y cube z cube upon fifty one x y square z cube. देखो बेटा सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, ये तो सेवनटीन दोनों डिवाइड हो गए। एक्स से इसमें माइनस हो जाएगा, पावर टू बचेगी, इसमें माइनस हो जाएगा, पावर वाई की पावर वन बचेगा और ये पूरा पूरा कट जाएगा, है ना। तो हम लिख दें इसे टू बाई थ्री और एक्स की पावर कितनी बची, टू, डिवाइड हो गई ना, डिवाइड पावर माइनस हो गई और वाई भी माइनस हो गया तो थ्री में टू गया वन, ये बचा। आप ऐसे भी कर सकते हो डायरेक्ट आंसर, काट के दिखा सकते हो आप, पावर को माइनस करके दिखा सकते हो, जो आपको सही लगे अच्छा लगे, बस होना चाहिए सही तरीके से। देखो अब next twelve a raise to power eight b raise to the power eight divided by minus का यहां लगा दो six, a raise to the power six और b raise to the power four. देखो डिवाइड में पावर माइनस होती है, इसका पावर इसके पावर माइनस जाएगा, इसका इसका माइनस जाएगा और ये कट जाएंगे, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो माइनस टू। और देखो यहाँ पे मैं अब की बार माइनस करके दिखा देता हूँ, ए की पावर एट माइनस सिक्स और बी की पावर एट माइनस फोर, मतलब सब तरह से आपको सिखा रहा हूँ, माइनस करके दिखा दो, काट के दिखा दो, पावर को तोड़ के फिर काट के दिखा दो, as you wish. Minus two a raise to the power two और b raise to the power four. Divide में पावर माइनस होती है लेकिन बेस सेम हो तब ए ए की पावर माइनस हो जाएगी और बी बी की पावर माइनस हो सकती है, ए से बी की, बी से ए की नहीं हो सकती है।
अब सेकंड क्वेश्चन पे आगे बच्चों, इसमें कॉमन लेके डिवाइड होगा, कॉमन लेके डिवाइड होगा इसमें कैसे, five x square minus six x ये ऊपर है, अपॉन में थ्री एक्स। अब यहां ऊपर से सिर्फ x common मिल रहा है, x common ले लो, five x minus six upon में थ्री एक्स, x से x cut गया तो five x minus six upon three, ये हो गया आंसर। इसके आगे कुछ नहीं हो सकता। ज्यादा कुछ लिखना चाहें, आपका मन करे तो आप ये जरूर लिख सकते हो, five by three x minus six by three, और मतलब थ्री को अलग अलग दोनों के नीचे लिख दिया तो थ्री से सिक्स कट गया टू बार में, तो five by three x minus two. लेकिन मुझे लगता है कि यही दिया होगा, आप चाहो तो एक बार चेक कर लो कौन सा आंसर में दिया हुआ है, उस फॉर्म में या इस फॉर्म में। तो अलग लिख दिया है ना, वो एक ही बात है बेटा। ये जो वन बाई थ्री को आप अलग लिख के फाइव एक्स माइनस सिक्स ये तो लिखा हुआ है ना, हाँ तो ये चीज़ और ये चीज़ तो सेम है, इसमें कोई अलग नहीं है। तो इन्होंने नहीं किया हुआ, पर मैंने बता दिया, अगर करना चाहें तो हम थ्री से दोनों को अलग अलग डिवाइड करके कर सकते हैं ना, वो गलत है ना ये गलत है। अब देखो बेटा, यहाँ भी कॉमन लेके ही होगा सब कुछ। Three y raise power eight minus four y raise power six plus five y raise power four upon y raise power four, यही है ना। इसमें y raise power four सब में कॉमन ले लेंगे, y raise power four common ले लो। अब यहां से थ्री और y की पावर फोर बचेगा बच्चों, क्योंकि फोर और फोर मल्टीप्लाई में पावर एट हो जाएगा। y की पावर फोर कॉमन लिया है, फिर माइनस फोर वाई की पावर टू बचेगा, यहां से सिक्स में से फोर गया तो टू बचा, और यहां पर सिर्फ फाइव बचेगा। इस तरह ये कट जाएगा इससे, ये जो बचा हुआ आंसर है ये। इसमें ना पावर फोर कॉमन लिए है, देखो पावर एट है, पावर सिक्स है, पावर फोर है, तो पावर फोर कॉमन आ सकती है y की पावर फोर, और वो नीचे से नीचे कट जाएगा, जो बचेगा वो आंसर हो जाएगा। देखो कितने बड़े बड़े हैं, लेकिन इसमें x square y square z square common आएगा ऊपर से। जितने बड़े दिख रहे उतने आसान है सारे क्वेश्चन डिवाइड वाले। ये एक्सरसाइज आसान है डिवाइड वाली, ये एक जगह मुश्किल होगी थोड़ी सी अभी, जहां पे फिर से मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करके फिर डिवाइड होगा।
जो अभी हमने सीखा था मिडिल टर्म स्प्लिटिंग फैक्टराइजेशन के लिए। एट ऐसे रहने दो, देखो यहां से कॉमन ले लेते हैं, x square y square z square, eight बाहर रहने दो, x square y square z square common ले लिया। तो यहाँ एक्स क्यूब था तो एक्स बचा, यहाँ वाई क्यूब था तो वाई बचा, यहाँ जेड क्यूब था तो जेड बचा, और अपॉन में आ गया ये four x square y square z square. देखो देखने में कितना बड़ा लग रहा था और कितने आसानी से हो रहा है कॉमन लेने के बाद। ये पूरा इससे कट गया, फोर टू जा एट, तो two x plus y plus z, ये हो गया आंसर। देखने में जितना बड़ा लग रहा है उतना बड़ा है नहीं, आप सिर्फ घबराना नहीं है आपको। इसमें भी सिर्फ सिर्फ कॉमन मिलेगा और कुछ नहीं हो सकता डिवाइड के लिए, क्योंकि नीचे x है ऊपर से भी x common आ जाएगा। क्लास नाइन्थ में हम लोग इसको पूरा बड़े बड़े डिवाइड सीखेंगे। अभी सिर्फ कॉमन लेकर डिवाइड हो रहा है, क्लास नाइन्थ में हम कॉमन लेकर डिवाइड नहीं करेंगे, पूरा डिवाइड ही करेंगे। तो अब यहां पर देखो ऊपर से x common ले लिया तो x square बचा ना, क्यूब था तो, और यहां से टू एक्स, यहां से सिर्फ थ्री अपॉन में टू एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो गया, तो x square plus two x plus three upon two, ये बचा। कोई बचा ही नहीं है करने के लिए, सिर्फ x ऊपर से कॉमन लिया है और x x cut गया है। नेक्स्ट देखो बेटा यहाँ फिर से कॉमन आ रहा है, पी क्यूब और पी क्यूब एंड क्यू का क्यूब कॉमन है ऊपर से। देखो पी का पावर थ्री है, यहाँ सिक्स है, यानी पी क्यूब और क्यू क्यूब कॉमन आ सकता है। यहाँ से भी पी की पावर सिक्स है, क्यू की पावर थ्री है, तो P cube Q cube common ले लिया, तो यहां से क्यू की पावर थ्री बचा और यहां से पी की पावर थ्री बचा, अपॉन में पी क्यूब क्यू क्यूब। ये लो कॉमन लेने से ही डिवाइड हो जा रहा है, इससे पूरा कट गया, Q cube minus P cube, ये आंसर हो गया। थर्ड क्वेश्चन पे, अभी थर्ड, हाँ थर्ड पे आ गए ना, यहां भी डिवाइड करना है, लेकिन इस बार फाइव कॉमन आ रहा है बच्चों। देखो यहां से ऊपर से फाइव अगर आप कॉमन लेते हो तो टू एक्स माइनस फाइव बचेगा और नीचे ये फाइव है, फाइव से फाइव कट गया, तो डिवाइड करके आंसर आ गया टू एक्स माइनस फाइव। बोलो फाइव टू जो टेन और फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, यानी फाइव कॉमन आ सकता है कि नहीं आ सकता है। नेक्स्ट यहां से आप फाइव कॉमन ले लो। देखो बेटा ये फाइव फाइव टू जो टेन होता है और फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव होता है, तो फाइव कॉमन ले लो। आप फाइव कॉमन ले लो ऊपर से, तो टू एक्स माइनस फाइव बचा और ये डिवाइड में टू एक्स माइनस फाइव है। इस बार तो पूरा ब्रैकेट ही कट गया, सिर्फ फाइव बचा। नेक्स्ट देखो यहां से ना देखो थ्री टू या सिक्स होता है और थ्री सेवन ट्वेंटी वन होता है, थ्री कॉमन मिल रहा है इस ब्रैकेट से, टेन वाई और थ्री कॉमन मिल रहा है तो थ्री टू या सिक्स टू वाई बचा और सेवन बचा, और नीचे फाइव और ये ब्रैकेट में टू वाई प्लस सेवन, तो ब्रैकेट से ब्रैकेट कट गया, फाइव से टेन गया टू बार में, two three six y divide करके जो आंसर आ रहा है टू थ्री सिक्स वाई आ रहा है। मतलब आपको ध्यान से देखना है कुछ कॉमन आ रहा है ब्रैकेट से तो कॉमन बाहर ले लो, कॉमन लेने के बाद जो ब्रैकेट बच रहा है और फिर नीचे वाला ब्रैकेट कई बार सेम आ रहे हैं और कट जा रहे हैं, वो डिवाइड में काटना ही तो होता है, जितना ज्यादा काट सको काट दो। देखो यहां से थ्री कॉमन दिख रहा है, थ्री जेड और ट्वेंटी फोर में, थ्री वन जा थ्री और three eight twenty four, nine x square y square है ना, तो और थ्री कॉमन ले लो तो जेड माइनस एट और नीचे ट्वेंटी सेवन एक्स वाई और जेड माइनस एट, इससे कट गया, और नाइन से थ्री बार में और थ्री से थ्री वन बार में। अब देखो यहाँ पावर माइनस जाएगी, यानी एक्स से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, वाई से वाई स्क्वायर, एक्स वाई बचा, ये बचा एक्स वाई। देखो यहाँ पर इस ब्रैकेट में थ्री कॉमन दिख रहा है मुझे और यहाँ फाइव कॉमन दिख रहा है, फाइव कॉमन लेते हैं फिर लिखते हैं जो कटेगा देखा जाएगा, जो बचेगा वो भी देखा जाएगा। नाइन्टी सिक्स ए बी सी और थ्री कॉमन ले लो तो a minus twelve a minus four बचेगा, क्योंकि थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यानी फोर बचा। और यहाँ से फाइव कॉमन ले लो तो फाइव वन जा फाइव, फाइव से थर्टी होता है, बी माइनस सिक्स बचा upon one forty four a minus four और बी माइनस सिक्स। ठीक है भाई, तो ए माइनस फोर से ए माइनस फोर ब्रैकेट कट गया, बी माइनस सिक्स से बी माइनस सिक्स वाला ब्रैकेट कट गया, और थ्री से ये फोर्टी एट बार में गया, फोर्टी एट वन फोर्टी four, और फोर्टी एट से नाइन्टी सिक्स गया टू बार में, टू फाइव जा टेन ए बी सी, पूरा आंसर आया ten A B C divide करके। बच्चों अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर्थ का फर्स्ट पार्ट है और यहाँ पर भी डिवाइड करना बहुत इजी डिवाइड दिख रहा है। तो इस bracket two x plus one से टू एक्स प्लस वन वैसे कैंसिल आउट हो रहा है, बस एक बार अपॉन में लिखना है इसमें और कुछ करना नहीं है खास। Five two x plus one और three x plus five is divided by two x plus one, ये ब्रैकेट से ब्रैकेट कट गया, जो बचा फाइव और three x plus one answer हो गया।
कॉमन लेने की जरूरत क्या है यार, तो ब्रैकेट से ब्रैकेट कट रहा है और कॉमन कुछ मिलेगा भी नहीं, मतलब कॉमन कुछ मिलेगा भी नहीं। सॉरी मल्टीप्लाई नहीं करने की जरूरत नहीं है, आप पंद्रह एक्स प्लस पच्चीस करोगे ऐसे भी रहेगा, चलेगा। अब हमारे पास सेकंड क्वेश्चन है बच्चों, यहाँ पर हमें फिर वही ब्रैकेट से ब्रैकेट कट रहा है, बड़ा इजी क्वेश्चन हो रहे हैं सारे। Twenty six x y x plus five और y minus four divided by thirteen x और y minus four, तो y minus four से y minus four वाला ब्रैकेट कैंसिल आउट हो जाएगा, x से x cancel out हो जाएगा, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, तो टू वाई और x plus five ये बचेगा आपका आंसर होगा डिवाइड करने के बाद। यहाँ पर देखो अब अपॉन में लिखने में भी क्या टाइम वेस्ट करें, सीधे सीधे काट देते हैं, जब आ गया तो काट दो। कैसे, ये q plus are से q plus r cancel out हो गया, अपॉन में लिख के काटो या डायरेक्ट काटो मतलब वही है। कॉमन वगैरह लेना होता तो फिर एक स्टेप और कर लेते, कॉमन तो लेना नहीं है इसमें। R plus P से r plus P cut गया और p से p cut गया, q से q cancel out हुआ। अब ये बावन से एक सौ चार टू बार में जाएगा, बावन टू जब एक सौ चार होता है ना, तो बावन से ये एक सौ चार टू बार में गया, तो जो आंसर बच रहा है इधर से बच रहा है P plus Q और यहां से बच रहा है टू, ये आंसर है। R भी है क्या? अच्छा यहाँ पे R है ना, हाँ ये R भी बच रहा है। वन बाई टू कहीं कहीं बच्चे ऐसे लिखा होता है ना, बच्चे सोचते हैं कुछ अलग आंसर है। वन बाई टू are और P plus Q मतलब तो एक ही है, मल्टीप्लाई में आगे पीछे लिख दो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आर को आगे लिख दिया, आर को पीछे लिख दिया और टू को इस तरह से अलग से लिख दिया तो वही रहता है मतलब, ठीक है ना। ब्रैकेट को पहचानना है और बीच में डिवाइड का साइन है और चीजें मल्टीप्लाई में हो तभी करती हैं, प्लस में हो तो नहीं करती हैं। पूरा ब्रैकेट से पूरा ब्रैकेट कट जाएगा, पर वो ब्रैकेट बाकी चीजों के साथ मल्टीप्लाई में होना चाहिए। जैसे मान लो हमने Q plus are को काट दिया इस Q plus are से, तो ये Q plus are भी तो इन सब के साथ मल्टीप्लाई में है और इधर ये वाला भी इन सब के साथ मल्टीप्लाई में ही है। क्या पता, हाँ, और आर उधर आर प्लस क्यू, हाँ एक ही बात है, Q plus are और आर प्लस क्यू एक ही बात है।
फिर देखो यहाँ पे फाइव से देखो इस ब्रैकेट से ये ब्रैकेट कैंसिल आउट हो गया, डिवाइड का साइन ना, और फाइव से फोर, तो जो बच रहा है फोर और y square plus five y plus three, ये बच रहा है। आप फैक्टराइज करो या ना करो, यहाँ तो फैक्टर करने के लिए बोला नहीं गया है, यहाँ तो सिर्फ डिवाइड करने के लिए बोला गया है। तो हम मिडिल टर्म में स्प्लिट करके फैक्टर नहीं करने जा रहे हैं, सिर्फ डिवाइड करके आंसर लाना है, वो डिवाइड हो गया। नेक्स्ट देखो फिर से x plus one से x plus one और x से x, यानी नीचे इधर वन बचा, डिवाइजर में जो है वन बचा, तो फिर इतना लिख दो x plus one और x plus three और ये x plus two ना, x plus two x plus three और अपॉन में वन है तो वन लिखना जरूर नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे जब सब कट गया तो वन बचा है, जीरो नहीं बचता कटने के बाद, वन बचता हमेशा। यहाँ पे अब नहीं होगा, अब ऐसे नहीं कटेगा ये। क्वेश्चन नंबर फाइव आ गया। अब फिर से आ गया मिडिल टर्म स्प्लिटिंग। ऊपर वाले को फैक्टराइज करेंगे, मिडिल टर्म को स्प्लिट करके जो हमने पहले सीखा अभी, और उसके बाद फिर डिवाइड करेंगे। तो आप मिडिल टर्म यहाँ पे सेवन है, सेवन को ऐसे दो नंबर में स्प्लिट करना है, ऐसे दो नंबर में तोड़ना है जिनका सम तो सेवन आए पर प्रोडक्ट क्योंकि वन और टेन टेन आए, प्रोडक्ट टेन आए, हाँ हाँ रखो तसल्ली, और सम जो है सेवन आए, सब जानते हैं। Five plus two, five plus two, product कितना आना चाहिए, टेन आना चाहिए। तो आपको अगर नहीं पता है तो टेन जितना प्रोडक्ट आना चाहिए उसका फैक्टर करके देख लो, दो ही नंबर आ रहे हैं फाइव और टेन, इन दोनों को प्लस करोगे सेवन आ जाएगा, प्रोडक्ट करोगे टेन आ जाएगा। तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग हमने कल जो सीखा था उसी का ही यहाँ पे कंटिन्यूअस है। आप सेवन वाई को लिख दो two y plus five y plus ten, और डिवाइड वाला बाद में कर लेंगे, अभी डिवाइड को डिवाइड ही रहने दो ऐसे। अब यहाँ कॉमन लेना है, y common लोगे y plus two, five common लोगे तो y plus two, और ये करली ब्रैकेट लगा दो, divided by y plus five. अब ये y plus two same bracket आता है तो ब्रैकेट को कॉमन ले लेते हैं, तो y plus two और ये नया ब्रैकेट y plus five का बन जाएगा और divided by y plus five, इससे कैंसिल आउट हो गया, आंसर आंसर आया y plus two divide करके जी।
देखो इसमें भी हमें मिडिल टर्म स्प्लिटिंग ही करनी है। देखो भाई यहाँ पे एम स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन है, वन और थर्टी टू माइनस में है, इनका प्रोडक्ट आएगा माइनस थर्टी टू। मतलब यह है कि माइनस फोर्टीन को ऐसे दो नंबर में स्प्लिट करना है जिनको सम करके, यानी प्लस माइनस करके तो माइनस फोर्टीन आए, लेकिन प्रोडक्ट करें तो माइनस थर्टी टू आए। यही है ना क्वेश्चन? तो प्रोडक्ट माइनस थर्टी टू आए। वैसे तो मुझे मालूम है minus four minus sixteen plus two कर लेंगे, माइनस सिक्सटीन में अगर प्लस टू करेंगे तो माइनस फोर्टीन आ जाएगा, और माइनस सिक्सटीन का टू से इंटू करेंगे माइनस थर्टी टू आ जाएगा। ठीक है, बट आप अगर नए हो और आपको पता है कि प्रोडक्ट थर्टी टू लाना है तो थर्टी टू के फैक्टर करो, टू से सिक्सटीन, टू से एट, टू से फोर, टू से टू और फिर टू से वन। अब मैंने आपसे कहा था कि यहाँ पे हमें क्या करना होता है, दो ग्रुप बनाने होते हैं नंबर के। जैसे हमने यहाँ पे दो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन कर दिया, तो ये ग्रुप बन गया सिक्सटीन और ये बना टू। अब सिक्सटीन माइनस टू करेंगे तो फोर्टीन आ जाएगा, लेकिन हमें माइनस फोर्टीन चाहिए, तो फिर हमें ऐसे कर देना चाहिए माइनस टू माइनस सिक्सटीन, ये माइनस फोर्टीन आ जाएगा। नहीं, बड़ा वाला नंबर माइनस में कर दो, उसका जो डिफरेंस आएगा माइनस में आ जाएगा। और प्रोडक्ट अगर टू और माइनस सिक्सटीन का करोगे तो माइनस थर्टी टू आ जाएगा। तो यही तो कंडीशन होती है कि डिफरेंस या प्लस, प्लस या माइनस करके माइनस फोर्टीन आए और उन दोनों नंबर का प्रोडक्ट करके माइनस थर्टी टू आए। तो फोर्टीन को हम स्प्लिट कर देंगे plus two m minus sixteen m और ये माइनस थर्टी टू और divided by m plus two. ठीक है, अब स्प्लिट कर दिया है, अब सिर्फ कॉमन लेना है। पहले दो टर्म से अलग कॉमन लेना है, अगले दो टर्म से अलग कॉमन लेना है। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं एम स्क्वायर और टू एम है, तो एम कॉमन मिल रहा है, एम कॉमन ले लो। यहाँ से एम बचेगा कॉमन लेने के बाद, यहाँ से टू बचेगा। जब आपको कॉमन लेना समझ में ना आए तो आप मल्टीप्लाई करके चेक करो, m into m m square, m into two two m, यानी सेम वही आ रहा है, यानी कॉमन ऐसे ले जाते हैं और बच गया ऐसे। यहाँ पे मैंने हमेशा बताया कि जो साइन होता है ना यही लिया करो, और सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन टू जा, यानी सिक्सटीन कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से एम बचा, सिक्सटीन टू जा होता है लेकिन माइनस का नहीं बचेगा, प्लस का बचेगा। प्लस का क्यों बचेगा? क्योंकि माइनस और प्लस की मल्टीप्लाई माइनस आ जाएगी। जब आपने बाहर माइनस ले लिया ना कॉमन, तो ब्रैकेट के अंदर ये भी प्लस का हो जाएगा, ये भी प्लस का हो जाएगा, क्योंकि दोनों माइनस के हैं, तो ब्रैकेट के दोनों प्लस के हो गए। अब इस तरह से यहाँ पे फैक्टराइज हो गया, करली ब्रैकेट लगा दो, divided by m plus two, ये ब्रैकेट सेम आ गए, तो इस ब्रैकेट को कॉमन लेना पड़ेगा अगले स्टेप में।
मतलब जो कसर रही सही कसर पिछले पहले रह गई थी, तीन ही क्वेश्चन किए थे मिडिल टर्म स्प्लिटिंग के, अब चार और ये पांचवा, कहीं ना कहीं तो पक्का होगा। इसमें मिडिल टर्म स्प्लिटिंग भी हो रहा है और डिवीजन भी हो रहा है। M plus two common ले लो, m minus sixteen upon में m plus two, ये वाला जो डिवाइड में है, ब्रैकेट से ब्रैकेट कैंसिल आउट हो गया, आंसर आया m minus sixteen like this. नहीं आया ये भी तो और कोई क्वेश्चन आएगा वो समझा देते हैं, नहीं तो पिछले देखने पड़ेंगे आपको। देखो बेटा यहाँ पे जो फर्स्ट टर्म है हर बार तो वन था, इस बार पांच है, तो ए और सी का प्रोडक्ट हमें देखना होता है भाई। इस स्क्वायर वाले के कॉफिशिएंट को ए, इसको बी और इसको सी कहते हैं नॉर्मली। तो पांच और बीस का प्रोडक्ट सौ है ना, यानी माइनस में जो पच्चीस है इसे हमें ऐसे दो नंबर में तोड़ना है, दो नंबर में स्प्लिट करना है, जिनको सम करके तो माइनस में ट्वेंटी फाइव ही आए, यानी प्लस से माइनस करो आना माइनस ट्वेंटी फाइव चाहिए, लेकिन प्रोडक्ट करके हंड्रेड आए क्योंकि इनका प्रोडक्ट हंड्रेड है। यही शर्त होती है ना, बहुत ईजी है, बच्चे बोल भी रहे हैं। माइनस ट्वेंटी और माइनस फाइव, माइनस ट्वेंटी और माइनस फाइव, माइनस ट्वेंटी और माइनस फाइव को सम करेंगे तो माइनस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, और माइनस ट्वेंटी और माइनस फाइव का प्रोडक्ट करेंगे तो ट्वेंटी फाइव से हंड्रेड प्लस में हंड्रेड हो जाएगा। तो जरूरी है कि प्राइम फैक्टर करके देखें अगर आपको डायरेक्ट आ रहा है तो। तो ये five p square minus twenty p minus five p plus twenty, ये बना दिया आपका चार, तीन टर्म से चार टर्म बन जाते हैं, वो मिडिल टर्म को स्प्लिट कर देते हैं ना तो दो टर्म उसमें बन जाते हैं, divided by p minus one. आप देखो इन दोनों में कॉमन फाइव और p दिख रहा है, फाइव पी स्क्वायर है ट्वेंटी पी, यानी फाइव और p common लिया तो इधर से p बचा और इधर से फोर बचा, क्योंकि फाइव फोर ट्वेंटी होता है। और इन दोनों से भी देखो मैंने हमेशा कहा है कि जो साइन यहाँ होता है वही लिया करो, और माइनस फाइव, अब ये माइनस का था ये प्लस का हो गया, और ये प्लस का था तो ये माइनस का हो जाएगा, क्योंकि बाहर माइनस लिया आपने कॉमन। फाइव फोर जो ट्वेंटी होता है नहीं फोर। और असली बात तो ये है कि ब्रैकेट यहाँ चुरा लिया करो, ब्रैकेट को ये देख लिया करो कि यार p minus four उधर था, इधर भी p minus four आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो देखने से क्या है ना आपको आइडिया मिल जाएगा कि कॉमन क्या बच रहा है, divided by p minus one. अब ये ब्रैकेट कॉमन ले लो, p minus four का एक कॉमन ब्रैकेट हो गया और फाइव पी माइनस फाइव, upon p minus one, ये हुआ। लेकिन अभी कट नहीं रहा, लेकिन यहाँ से फाइव कॉमन आ रहा है इसमें और, तो फिर p minus one हो जाएगा तब कट जाएगा, यानी एक स्टेप इसमें एक्स्ट्रा हो गया। हम एक काम और कर सकते थे, हमने स्टार्टिंग में सब में से फाइव कॉमन ले लेते हैं, उसके बाद मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करते हैं तो वो और सही रहता, फिर ये अभी कॉमन नहीं लेना पड़ता। पर ये भी गलत नहीं है, आप स्टार्टिंग में ध्यान देते तो आप फाइव कॉमन ले लेते हैं। तो p minus four, five common ले लिया इस ब्रैकेट से, तो p minus one बचा अपॉन में p minus one, तो ये इससे कैंसिल आउट हो गया। तो जो बच रहा है वो फाइव पी माइनस फोर बच रहा है, ये आंसर हो गया। तो मिडिल टर्म का एक और प्रैक्टिस हो गया, आपके छह क्वेश्चन हो गए मिडिल टर्म से, ये सातवां क्वेश्चन है मिडिल टर्म से जो स्प्लिट करना है। देखो प्रोडक्ट कितना आना चाहिए इसका, जेड स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन है और सिक्सटीन, यानी प्रोडक्ट माइनस सिक्सटीन आना चाहिए। छह को सिक्स को ऐसे दो नंबर में स्प्लिट करना है, जिनको प्लस माइनस करो तो सिक्स आना चाहिए और प्रोडक्ट करो तो माइनस सिक्सटीन आना चाहिए। आठ और दो eight minus two, eight minus two six होगा, eight into minus two minus sixteen होगा, ठीक है ना। ये ऐसे नहीं है, अब अगर आपको तुरंत नहीं आ रहा दिमाग में तो आप यहाँ जो प्रोडक्ट लाना होता है ना उसी के फैक्टर कर दिया करो, प्राइम फैक्टर। टू से एट बार में, फिर टू से फोर बार में, फिर टू से टू बार में, फिर टू से वन बार में। अब दो नंबर का ग्रुप बनाना पड़ेगा, जैसे टू टू जा फोर, टू जा eight, eight minus two six. तो हम इसे एट और टू में स्प्लिट कर लेंगे, फोर वाई जेड और ये z square eight z minus two z minus sixteen z plus eight like this. अब कॉमन लेने की बारी है, इन दोनों में z common है और इन दोनों में माइनस टू कॉमन होगा। Z से बड़ा कॉमन इन दोनों में कुछ नहीं है, तो फोर वाई जेड और यहां से करली ब्रैकेट स्टार्ट कर दो, यहाँ z common लो तो यहाँ से z plus eight बचेगा, यहाँ से माइनस टू कॉमन लो तो z plus eight बचेगा, करली ब्रैकेट क्लोज कर दो, divided by two y z plus eight. अब ये कॉमन आ जाएगा z plus eight, यानी four y z z plus eight z minus two divided by two y z plus eight, ऐसे।
Z plus eight से जेड प्लस एट काट दो, वाई से वाई काट दो, टू से फोर को काट दो, तो two z z minus two. तो यहाँ मिडिल टर्म स्प्लिटिंग भी आ रही है बहुत सारे क्वेश्चन, और साथ में डिवाइड करके भी कर रहे हैं हम लोग। नेक्स्ट, अब देखो यहाँ मिडिल टर्म स्प्लिटिंग नहीं है, हो गए मिडिल मिडिल टर्म स्प्लिटिंग वाले डिवाइड। अब हमें आइडेंटिटी लग रही है यहाँ पर p square minus q square, यानी a square minus b square, a plus b a minus b, तो फाइव पी क्यू और यहाँ लगा दो a plus b a minus b divided by two p और p plus q, like this. P plus q से पी प्लस क्यू कट गया, पी से पी कट गया, five q p minus q upon two, ये आंसर बचा। नेक्स्ट, यहाँ पे देखो डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लग रहा है, इसे हमें पहले थ्री एक्स का होल स्क्वायर करना पड़ेगा। नाइन एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है तो थ्री एक्स का होल स्क्वायर करना पड़ेगा, यानी twelve x y, curly bracket लगाना पड़ेगा बच्चों। देखो थ्री एक्स का होल स्क्वायर और ये फोर वाई का होल स्क्वायर और curly bracket close, divided by four x y three x plus four y, like this. तो a square minus b square, a plus b a minus b, twelve x y, a plus b a minus b ऐसे upon four x y three x plus four y, like this. मतलब इसको प्रॉपर एक फॉर्मूले में चेंज कर दिया। भाई नाइन एक्स स्क्वायर था, नाइन का स्क्वायर तो नहीं था, तो नाइन को हम थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, तो थ्री एक्स का होल स्क्वायर हो गया, यानी पूरा ए स्क्वायर बन गया, और फोर वाई का होल स्क्वायर यानी पूरा ये बी स्क्वायर हो गया। तो एक बार प्लस एक बार माइनस, आइडेंटिटी हो गई। फिर डिवाइड में लिख दिया उसको। अब ब्रैकेट से ब्रैकेट कैंसिल आउट हो जाएंगे प्लस वाले, और एक्स वाई से एक्स वाई कैंसिल हो जाएगा, फोर से ट्वेल्व थ्री बार में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ऊपर से वो थ्री बचा हुआ और ये bracket three x minus four y, like this. फिर से देखो यहाँ पे बनाना a square minus b square का एक फॉर्मूला है, लेकिन आप कहोगे सर नाइनटी एट तो किसी का स्क्वायर है ही नहीं, और फिफ्टी भी किसी का स्क्वायर नहीं है, बात सही है कि गलत है? फिर हम a square minus b square कैसे बनाएंगे? टू कॉमन लेंगे पहले। फिफ्टी में और नाइन्टी एट में टू कॉमन दिख रहा है मुझे। टू से ट्वेंटी फाइव बार में फिफ्टी आता है और टू से फोर्टी नाइन बार में नाइन्टी एट आता है, यानी टू कॉमन ले लेंगे तो ट्वेंटी फाइव भी तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा और फोर्टी नाइन सेवन का स्क्वायर हो जाएगा। यानी पहले कॉमन लेंगे फिर फॉर्मूला बनेगा। इसमें एक स्टेप एक्स्ट्रा हो गया। Thirty nine y cube as it is रहने दो, इन इस ब्रैकेट से टू कॉमन ले लो, तो ब्रैकेट के अंदर बचा twenty five y square minus forty nine और divided by twenty six y square five y plus seven, है ना भाई। टू कॉमन ले लिया। अब फॉर्मूला बन गया, यहाँ बन जाएगा ए स्क्वायर का, यहाँ बी स्क्वायर का। यानी अब बनाते हैं फॉर्मूला, अब नहीं, अभी तक नहीं था, अब बनाएंगे। तो थर्टी नाइन वाई का क्यूब इंटू टू और ये हो जाएगा, अब मैं करली ब्रैकेट लगाऊंगा। जब एक साथ दो ब्रैकेट आ रहे हो ना तो एक करली लगा दो, एक स्मॉल ब्रैकेट लगा दो, ताकि कंफ्यूजन ना हो। तीन ब्रैकेट आ रहे हो तो एक होल लगा दो, फिर करली लगा दो, उसके अंदर स्मॉल लगाओ। तो ये फाइव वाई का स्क्वायर हो जाएगा ऐसे। ये ब्रैकेट लगाना था इसलिए मुझे करली स्टार्ट करना पड़ा। और फोर्टी नाइन होगा सेवन का square, like this, divided by twenty six y square और फाइव वाई प्लस सेवन। अब a square minus b square, a plus b, a minus b, thirty nine y cube into two और एक बार ये प्लस का फाइव वाई प्लस सेवन और five y minus seven divided by twenty six. अरे इसको नीचे ले लेते हैं, सॉरी, क्योंकि अब डिवाइड करने की बारी आ गई ना। Twenty six y square five y plus seven, इस ब्रैकेट से ये ब्रैकेट कैंसिल आउट हो गया, वाई स्क्वायर से वाई का क्यूब कट जाएगा, वाई बचेगा, और थर्टीन थ्री जा और थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स होता है, और टू से टू कैंसिल आउट हो गया। अब ऊपर थ्री और वाई बच रहा है और ये ब्रैकेट बच रहा है, थ्री वाई और फाइव वाई माइनस सेवन, ये आया डिवाइड करके आंसर। प्रैक्टिस की जरूरत है, क्वेश्चन तो आसान है पर अब आपके लिए तो नए नए हैं ना सारे, ये चैप्टर ही पहली बार कर रहे हो। कंप्लीट फोर्टीन पॉइंट फोर आ गई, अब फोर्टीन पॉइंट थ्री कंप्लीट। चलिए मुस्कुराइए फिर, आप खुश रहिए।
चलिए बेटा अब मैं आता हूं इसमें फाइंड the correct error. अब इसमें हमें एरर निकालना है, गलतियां। ये एक्सरसाइज बेहद आसान है, ये बहुत जल्दी कंप्लीट होने एक्सरसाइज, इसमें कैलकुलेशन बहुत ज्यादा नहीं है। देखो बेटा ये कह रहे हैं कि इस तरह अगर लिखा है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, गलत है, तो हमें बस इतना लिखना है R H S R H S must be must be यानी आर एच एस क्या होना चाहिए, फोर एक्स माइनस ट्वेंटी होना चाहिए, यानी रॉन्ग है, गलती निकल में आएगी, यहाँ पे ट्वेंटी नहीं है, बस हो गया ये पहला क्वेश्चन। मतलब गलती ढूंढनी है इन क्वेश्चन में, मल्टीप्लाई गलत किया इन्होंने, पता नहीं कैसे एनसीईआरटी वाले बन गए, मल्टीप्लाई नहीं आता, मतलब पूरी एक्सरसाइज में गलती ढूंढते रहो। अब देखो अगले वाले में, यहाँ पे जब हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा और प्लस टू एक्स हो जाएगा, यहाँ एक्स लगाना भूल गए ये लोग, तो आर एच एस क्या होना चाहिए, यहाँ एक्स नहीं होना चाहिए साथ में, कौन सिखाए इनको। तो हर लाइन में सिर्फ हर क्वेश्चन में गलती, यहाँ पर आर एच एस मस्ट भी ऐसे लिख देना, R H S right hand side must be three x square plus two x, तब जाकर राइट होगा। अब देखो बताओ इन्हें कौन समझाए, ये प्लस हो ही नहीं सकता। देखो यहां पर, यहां पर देखो two x plus three y को प्लस ही नहीं कर सकते, ये लाइक टर्म है ही नहीं, ये गलत है। अगर टू एक्स होता और फाइव एक्स होता तो प्लस हो जाता। ये कह रहे हैं फाइव एक्स वाई, या तो यहाँ पे, या तो देखो दो तरह से सही हो सकता है, या तो यहाँ वाई लगाओ यहाँ एक्स लगाओ तब तो प्लस हो जाएगा। इन हालातों में ये रॉन्ग है, गलती समझ में आ गई ना क्या है कि आप इनको प्लस कर ही नहीं सकते, अनलाइक टर्म्स को प्लस नहीं किया जा सकता, अनलाइक टर्म्स हैं, एक में एक्स है एक में वाई है। Two x plus three y can not be added, can not be added, इनको जोड़ा नहीं जा सकता। ठीक है, ये गलतियां बता रहे हैं आपको, ये एक्सरसाइज में गलतियां गलतियां ढूंढनी है आपको। अब देखो अब यहाँ ऐड गलत कर दिया, ऐड तो कर सकते हैं, one x plus two x plus three x, यानी आर एच एस को सिक्स एक्स होना चाहिए, R H S must be six x, जबकि इन्होंने फाइव एक्स लिखा हुआ है, ये रॉन्ग है। हर चीज में गलती निकालनी है आपको। फाइव और टू सेवन और वन एट, एट वाई हो गया प्लस करके, उसमें सेवन वाई माइनस किया तो एक वाई बचना चाहिए, तो आर एच एस होना चाहिए eight y minus seven y is equal to Y, one y. तो ये गलती इसमें यह है कि जीरो नहीं है, ये वाई होना चाहिए। हमें इनमें गलतियां बतानी, कुछ सॉल्व करने का कुछ खास नहीं है। मल्टीप्लाई में पावर प्लस होती है ना, यहाँ क्यों प्लस कर रही है, तो थ्री एक्स और टू एक्स का सम फाइव एक्स होता है, और यहाँ लिखा हुआ है कि फाइव एक्स स्क्वायर, या तो स्क्वायर हटाओ या फिर कुछ और राइट हैंड साइड चेंज करो। तो यहाँ पे ये स्क्वायर गलत है, स्क्वायर गलत है। अब देखो, अब इसे हम सॉल्व करें अगर हम लेफ्ट हैंड साइड को, फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फोर टू एट एक्स हो जाएगा और प्लस सेवन, और यहाँ क्या कह रहे हैं टू एक्स स्क्वायर, गलत, एट एक्स तो ठीक है, सेवन भी ठीक है, तो ये गलती है, यहाँ पर चार होना चाहिए था। मैं गलतियां बतानी, एरर बताना है। इसमें देखो टू एक्स का होल स्क्वायर है, क्वेश्चन जरूर मैच करते रहना, कहीं क्वेश्चन गलती से मिसप्रिंट ना हो। Four x square plus five x, इन्हें हम ऐड कर ही नहीं सकते, इन्हें ऐड नहीं कर सकते, तो ये गलती है कि यहाँ पे इनको फोर एक्स स्क्वायर लाना था और फिर ये ऐड नहीं हो सकता, है ना भाई। तो ये गलतियां है जो इनको हम बता रहे हैं। अब देखो ए प्लस बी के होल स्क्वायर से इसे ओपन कर सकते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर से ओपन करके देखते हैं क्या ये आएगा, देखते हैं। लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व कर रहे हैं, A plus B whole square, तो A square plus B square plus two A B, two A B, तो नाइन एक्स स्क्वायर फोर और टू थ्री सिक्स टू twelve, twelve x. तो जो भी आ रहा है हमारे पास nine x square plus twelve x plus four आ रहा है। और इन्होंने देखो क्या गलती है, कहाँ कितना सुधारे इनको हम, सारे तो गलत हो रहा है। थ्री की जगह नाइन होना चाहिए, सिक्स की जगह ट्वेल्व होना चाहिए, तब जाके सही होगा ये। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन में सब एक्स की वैल्यू माइनस थ्री रख के बताना है क्या आंसर होना चाहिए। तो इनका ये कैलकुलेशन सही है या गलत है हम अभी चेक करके बताते हैं। एक्स की जगह माइनस थ्री रखना है, तो माइनस थ्री का square plus five into minus three और प्लस फोर, तो माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, फाइव थ्री या फिफ्टीन हो जाएगा और ये प्लस फोर, तो नाइन और फोर को प्लस करके थर्टीन और माइनस फाइव यानी माइनस टू आएगा इसका, अगर हम राइट आंसर देखें तो। अब ये क्या गलती कर रहे हैं, माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, चलो ठीक किया, फाइव देखो क्या बच्चों की तरह मल्टीप्लाई करने का माइनस कर रहे हैं, बच्चे करते हैं ऐसी गलती है तो कि मतलब ये मल्टीप्लाई में है, ये फाइव इंटू माइनस थ्री होना चाहिए, ये माइनस कर दे रहे हैं, फाइव माइनस थ्री टू कर दिया। बताओ किसने बिठाया इनको बुक छापने के लिए? मैं जो चीज मल्टीप्लाई में है उसको माइनस कर रहे हैं, ऐसी गलती आप लोग करते हैं? ये कैसे मना कर रहे हैं, चाहे दस बार करते हो।
नेक्स्ट फिर से रखते हैं वैल्यू बच्चों और देखते हैं क्या गलती की है। X की वैल्यू माइनस थ्री रखनी है तो माइनस थ्री का स्क्वायर और माइनस थ्री यहाँ पर और प्लस फोर, माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन होगा और माइनस फाइव और माइनस थ्री का प्लस मल्टीप्लाई प्लस में आएगा फिफ्टीन और प्लस फोर, मतलब fifteen nine twenty four twenty eight. यहाँ देखते हैं इन्होंने क्या किया हुआ है। थ्री का स्क्वायर तो नाइन तो ठीक किया हुआ है, इस बार मल्टीप्लाई तो किया, भगवान ने बुद्धि दी तो मल्टीप्लाई की, पर साइन बदलना भूल गए कि माइनस माइनस की मल्टीप्लाई प्लस होती है, है ना, तो यहाँ ये प्लस लगाना भूल गए। सही है भाई, गलतियां ढूंढते रहो इनकी। आज तुम भी चौड़े हो जाओ, एनसीईआरटी वालों गलतियां निकाल रहे हो आप। चलो देखो अब तीसरे में x की जगह माइनस थ्री रखेंगे, फिर माइनस थ्री रखेंगे, तो माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन होगा और five three fifteen minus fifteen होगा, नाइन। लो माइनस का स्क्वायर भी कोई प्लस आता है, माइनस आता है कभी? माइनस का स्क्वायर हमेशा प्लस आता है। और ये भाई साहब ये देखो माइनस नाइन लगा के बैठे हैं, अब इन्हें कौन समझाए। माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो प्लस नाइन होगा ना, देख लो माइनस नाइन लगा के बैठे हैं, तो ये गलती समझ में आ गई। यहाँ पे माइनस नाइन नहीं होना चाहिए, प्लस नाइन होना चाहिए। फिर ये भी सही हो जाता, जब ये प्लस हो जाता तो वो सही हो जाता माइनस में, ये आएगा माइनस में सिक्स आएगा ये वाला। लो चलो गलतियों का पहाड़ को खत्म हो गया। अब आगे क्या कह रहा है, अच्छा ये भी गलती करके बैठे हैं, ठीक है भाई। ए माइनस बी को होल स्क्वायर से ओपन कर दो इसे, A square plus B square minus two A B, तो ए स्क्वायर तो ये हो गया थ्री का स्क्वायर नाइन और सिक्स वाई। लो पता नहीं कौन सी कैसे किया, हमें तो नहीं बदल रहा। ये वाई स्क्वायर माइनस नाइन कैसे आ गया, ये तो आना चाहिए वाई स्क्वायर प्लस नाइन और माइनस सिक्स वाई। पता नहीं कुछ भी लिख देंगे, कुछ भी कुछ भी लिख देंगे। तो आप लिख देना कि R H S right hand side should be this, है ना भाई। अब यहाँ ए प्लस बी के होल स्क्वायर से ओपन कर दो, A square plus B square plus two A B, two A B और ये पच्चीस और ये दस जेड, ये टेन जेड को ही भूल गए इसमें, यहाँ टेन जेड लगाना भूल गए, है कि नहीं ये।
अब मल्टीप्लाई है बच्चों, यहाँ पे कोई फॉर्मूला नहीं लग रहा मल्टीप्लाई करना, सिर्फ ब्रैकेट का। हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व कर रहे हैं और हम उसको सॉल्व करने के बाद आर एच एस की गलती निकाल रहे हैं कि आर एच एस में क्या गलती हो रही है। राइट हैंड साइड में टू ए का ए से मल्टीप्लाई करोगे टू ए का स्क्वायर हो जाएगा, फिर टू ए का बी से भी तो करोगे मल्टीप्लाई, दोनों टर्म से करना पड़ता है ना। चैप्टर नाइन में सीख चुके हो बाइनोमियल की मल्टीप्लाई बाइनोमियल से कैसे करते हैं, तो माइनस टू ए बी हो जाएगा। अब थ्री बी का ए से करोगे तो थ्री ए बी, अब थ्री बी का बी से करोगे तो माइनस थ्री बी स्क्वायर, तो two a square three a b में से टू ए बी गया तो एक ए बी बचा, माइनस थ्री बी स्क्वायर। अब ये देखो ए ए बी कोई खा गए, सॉल्व करके ए बी लिखा ही नहीं है। यहाँ फिर से ब्रैकेट की मल्टीप्लाई है, ए का ए से करोगे ए स्क्वायर, फिर ए का टू से करोगे टू ए, फोर का ए से करोगे फोर ए, फिर फोर का टू से मल्टीप्लाई करोगे एट, तो सॉल्व करके आ रहा है a square plus six a plus eight. लो मत पूछो इनसे क्या गलती है, यहाँ सिक्स ए लगाना भूल गए। फिर ब्रैकेट की मल्टीप्लाई है, ए का ए से मल्टीप्लाई करोगे ए स्क्वायर, फिर ए का माइनस टू से करोगे माइनस टू ए, फिर माइनस फोर का ए से करोगे माइनस फोर ए, फिर माइनस फोर का माइनस टू से करोगे प्लस एट, तो a square minus six a plus eight. क्या बोल गए इसमें, मतलब ये प्लस का एट होना चाहिए और माइनस सिक्स ए होना चाहिए इसमें। घनी गलतियां कर रखी, कितना बताएं इनको। ठीक है भाई, लो मतलब इनसे कोई पूछे अगर थ्री एक्स स्क्वायर को थ्री एक्स से डिवाइड करोगे तो वन आना चाहिए, जीरो बता रहे हैं। टू को टू से डिवाइड करोगे तो वन आएगा, फोर को फोर से डिवाइड करोगे वन आएगा, फोर एक्स स्क्वायर को फोर एक्स स्क्वायर से डिवाइड करो वन आएगा, लेकिन ये भाई साहब जीरो लगा के बैठे हैं, तो गलती है ना। कोई बच्चे खुश हो रहे हैं सर हम भी ऐसी गलतियां करते हैं, ये हमारे तो भाई हैं, हम भी ऐसी कई बार कर देते हैं ऐसी गलतियां, सोच रहे हो ना कुछ लोग। अब अगला देखो, ये देखो ऐसी गलतियां बच्चे करते हैं अक्सर, पता क्या करते हैं, थ्री एक्स स्क्वायर से काट दे इसको, सेम दिख रहा काट दे। अब यहाँ वन आया, one plus one two, perfect, सही है यार एकदम परफेक्ट है।
ये ऐसे करते हैं बच्चे, उन्हें सेम दिखते हैं, काट मारते हैं, लेकिन हम यही समझाते हैं भाई मल्टीप्लाई में होता तब करता है ऐसे, प्लस माइनस में हो तो ऊपर नीचे ऐसे नहीं काटते, ठीक है ना। अगर अगर ये ऐसे लिखा होता three x square into one upon में थ्री एक्स स्क्वायर, फिर तो कट जाता, फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी। लेकिन अगर अगर ऐसे कभी लिखा हो ना ऐसे टू प्लस थ्री अपॉन में टू, तो ऐसे काटना मत, नहीं यही वाली गलती मानी जाएगी वो। इंटू में हो अगर two into three upon two, फिर तो कट जाता है। तो समझ गए ना इनकी गलती क्या है, तो इनको समझा देना अब आप लोग अपनी भाषा में, अपनी लैंग्वेज में, हम ऐसे नहीं काट सकते, ऐसे नहीं काट सकते। तो ये एज it is ही रहेगा, ये ऐसे ही बना रहेगा, इसको थोड़ा लिख सकते हो तो ऐसे थ्री एक्स स्क्वायर अपॉन में थ्री एक्स स्क्वायर अलग अलग, और वन अपॉन में थ्री एक्स स्क्वायर, दोनों को अलग अलग लिख सकते हो। तो ये कट के वन हो जाएगा, तो वन प्लस वन अपॉन में थ्री एक्स स्क्वायर, इससे ज्यादा सिंपल नहीं कर सकते आप। अगर लिखना है अलग अलग तो ऐसे लिख सकते हो। सॉरी अभी काटा गया, अलग अलग लिखा ना मैंने, ये तो अब अलग अलग आप तो काट सकते हो। आप देखो इसी को अगर मान लो ऐसे लिखा हो टू प्लस थ्री अपॉन में टू, तो टू अपॉन टू और थ्री अपॉन टू, अब काट सकते हो। टू से टू कट गया वन बार में, थ्री बाई टू ऐसे। अब देखो यार इसको सॉल्व करो, टू वन जा टू और three five, five by two, और ये भी सॉल्व करो फाइव बाई टू, तो कहाँ गलत है? आखिर में यहाँ से कर लिया तो भी फाइव बाई टू आ रहा है, इधर करके भी किया तब भी फाइव बाई टू आ रहा है। तो अलग अलग लिखने के बाद काट सकते हो, इसीलिए तो आप मतलब अगर ऐसे लिखा है a plus b upon a लिखा है तो आप ए से ए नहीं काट सकते, लेकिन आप इसे अलग अलग लिखिए ए अपॉन ए और बी अपॉन ए ऐसे लिख दो, अब कटता है तो काट दो, क्योंकि अब ये अलग टर्म हो गया ना और ये अलग हो गया। अब ये प्लस में भले ही है लेकिन इस ए के साथ तो कुछ प्लस में नहीं है, पूरा अलग टर्म हो गया, वो पूरा अलग टर्म हो गया, तो टर्म ऊपर नीचे काट सकते हो आप, ठीक है भाई। यहाँ यहाँ तो अलग अलग भी नहीं लिख सकते आप, इसमें कुछ नहीं कर सकते आप, थ्री एक्स से थ्री एक्स भी नहीं काट सकते। इन्होंने यही गलती करी है, इन्होंने सोचा कि थ्री एक्स से थ्री एक्स काट दो, टू बचा वन अपॉइंट टू हो गया आंसर। तो मैं इसमें अलग अलग भी नहीं लिख सकता, अगर ये ऊपर होता और नीचे होता तो मैं थ्री एक्स को दो बार लिख देता अलग अलग, जैसे अभी पिछले क्वेश्चन में किया। यहाँ कुछ नहीं हो सकता, तो इस ये इस तरह से नहीं कर सकता, ये ऐसे, ये गलत है, इसका आंसर यही रहेगा थ्री एक्स अपॉन में थ्री एक्स प्लस टू, इसका आंसर यही रहेगा, आगे कट ही नहीं सकता ये। यहाँ भी वही है, कुछ नहीं हो सकता। आप ये सोच रहे हैं कि थ्री से थ्री काट दो, वन अपॉन फोर एक्स कर दो, नहीं कर सकते आप। तो ये एज it is यही रहेगा, ये गलत है, इसका आंसर यही रहेगा एज it is, जैसा है वैसे ही रहेगा, कुछ नहीं कर सकते आप इसमें अलग अलग। अच्छा कुछ बच्चे सोच रहे हैं सर ऐसे लिख दो थ्री अपॉन फोर एक्स और थ्री अपॉन थ्री ऐसे लिख दो, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे। नीचे वाले को आप अलग नहीं कर सकते। मैंने जो पीछे बताया था, मैंने ये बताया था b plus a plus b upon a है तो a upon a plus b upon a तो लिख सकते हो, लेकिन अगर ए अपॉन में ए प्लस बी है तो इसको आप अलग अलग कुछ नहीं कर सकते। आप ऐसा नहीं कर सकते ए अपॉन में ए कर दो फिर वन अपॉन में बी कर दो या कुछ और कर दो, कुछ भी आप दिमाग का कीड़ा है, कुछ भी सोच सकता है। गलत सोचने के लिए तो बहुत तरीके हो सकते हैं। हर बच्चा देखो नकल तभी पकड़ी जाती है जब एक जैसी गलती होती है, और सबने गलत कर रखा है, अपनी अलग अलग गलती कर रखी है तो थोड़ा पकड़ा जाता है नकल। और सही सबके एक जैसे होते हैं, सही सब एक तरह सोचते हैं, गलत के तरीके अलग अलग होने चाहिए। जब दो बंदे एक ही जैसी गलती करते हैं और आगे पीछे बैठे हैं, टीचर तुरंत पकड़ लेता है बेटा नकल करी है। इसलिए हमेशा सही को आंसर पे नहीं पकड़े जाते नकल वाले। हाँ सही आंसर अगर हिस्ट्री का है, किसी और चीज का है और लैंग्वेज सेम मैच कर रही है, बना के लिखा आंसर हिस्ट्री का आंसर और लैंग्वेज मैच कर रही है, फिर तो पता चल जाता है कि हाँ, फिर भी उतना कोई गौर नहीं करता कि चलो ठीक है सोच लिया होगा, एक जैसे सोच भी सकते हैं सही तरीके से, पर गलत नहीं सोचते जैसे। अक्सर ऐसा नहीं होता, हो जाए कोइंसिडेंट तो अलग बात है। तो टीचर उन बच्चों को पर्सनली भी जानता है कि कौन नकल कर सकता है कौन नहीं कर सकता है, उस हिसाब से वो डिसीजन लेता है वो। और ये गलती ये कर रहे हैं यहाँ पर, ये सोच रहे हैं कि फाइव फोर एक्स से फोर एक्स काट दो और ये बच्चे का फाइव, तो नहीं हो सकता ऐसे। हाँ अलग अलग कर सकते हो इसको, आप अलग इसमें लिख सकते हो आप फोर फोर एक्स अलग लिख के अपॉन में फोर एक्स और फाइव को अलग लिख के अपॉन में फोर एक्स, इससे कट जाएगा one, one plus five upon four x. ज्यादा से ज्यादा अगर कर सकते हो तो आप ये कर सकते हो, नहीं करो तो रहने दो, वो नहीं कटेगा, फाइव नहीं आएगा answer. We are on the last question. अब यहाँ भी इन्होंने यही गलती करी है, फाइव से फाइव काटा है। देखो इन्होंने बहुत अच्छे क्वेश्चन दिए हैं, ये क्वेश्चन बहुत कम टाइम में हुए हैं, पर ये बहुत अच्छे क्वेश्चन। ऐसी गलतियां मैंने बच्चों को करते हुए देखा है। एनसीईआरटी वालों के साथ तो वैसे भी बोल रहा था कि क्या कैसे क्या, लेकिन ये गलतियां बच्चे करते हैं ऐसी। उन्हें दिखता है फाइव से फाइव काट दो, सेवन एक्स आंसर लाना ही लाना, कहीं से लेके आओ सेवन एक्स लेके आओ। पर मेरे भाई अगर ऐसे प्लस में लिखे हैं टर्म तो नहीं करते हैं, ठीक है। तो आप इसे सेवन एक्स अपॉन फाइव और फाइव अपॉन फाइव ऐसे लिखा, फाइव से फाइव कट गया, seven x upon five upon one, या तो ये लिख दो या एज it is यही रहने दो कि भैया ये नहीं हो सकता, इसका आंसर यही रहेगा, क्योंकि मैं इसे भी फिर सॉल्व करूंगा ना, फाइव वन जा फाइव अपॉन में फाइव आना यही है घूम फिर के।
इस तरह से आपका ये चैप्टर पूरा होता है। Keep smiling, अपनी सेहत का अच्छा से ख्याल रखें। हम आपसे मिलते हैं नए चैप्टर इलेवन में। चलिए इलेवन मिलते हैं, इलेवन फिर थर्टीन।